हर साल लाखों बच्चे जेईई की तैयारी करते हैं, बहुत कम ही बच्चे सफल हो पाते हैं, अपने सपनों को साकार कर पाते हैं। वजह क्या है?
वजह यह है कि हर साल बच्चा प्रिपरेशन बहुत एनर्जी के साथ स्टार्ट करता है, लेकिन सेम मोमेंटम को एंड तक कैरी नहीं कर पाते। So to carry on your momentum, हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए momentum batch for the preparation of JEE Mains and Advance 2023, जहां आपको मिलेंगे।
600 घंटे से भी ज़्यादा की live classes, PDF, DPPs, one on one doubt clearing sessions, 25 full length test series, वो भी मोस्ट अफोर्डेबल प्राइसेस में। तो JEE NEET Adda 24/7 से जुड़ने के लिए नीचे दी गई लिंक पे क्लिक करें और दिए गए नंबर पे कॉल करें।
क्या वेरी गुड मॉर्निंग एंड जय महाकाल। तो I am your mathematics coach Manish Kumar Suman. आप सबका स्वागत है हमारे JEE NEET Adda 24/7 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे, और महाशिवरात्रि की आप सभी लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं। तो भगवान शिव के आशीर्वाद से इस बार सफलता ज़रूर आपको मिले। बस मेहनत करते रहिए, लास्ट मोमेंट में हौसला नहीं हारना है। आखिरी कदम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत महत्वपूर्ण होता है। At the end we always no start losing hope, we think like कि what happened, we don't know anything. Last moment में सबके साथ यही होता है, अरे यार कोई मुझे कुछ नहीं आता, मैं कैसे सारी चीज़ों को पढ़ूँ, कैसे रिवाइज करूँ। इन सारी चीज़ों को सोचना छोड़ दीजिए, सिर्फ और सिर्फ एक जो प्लानिंग के तहत आप चल रहे हैं, चलते रहिए निरंतर, और सारी चीज़ें आपके पक्ष में होगी। ठीक है, तो very good morning Roshni, good morning sir and happy Mahashivratri आपको भी बेटा। चलिए, तो trigonometry equation, trigonometric ratio and identity के बारे में हम लोग बात किया था। अब दूसरा पार्ट है आपका ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। ठीक है, तो शुरुआत में पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेंगे और फिर उसके बाद कुछ क्वेश्चंस और फिर उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो ये आपका फ्लो रहेगा। जो भी सवाल यहाँ पर कराया जाएगा वो सवाल को अगर आप साथ में रख लिए, पीडीएफ आपको लास्ट में दे दिया जाएगा, टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाइए और सबसे बेहतर रहेगा ऐप को डाउनलोड कीजिए, वहां पर सारा अपलोड होता रहता है तो आपको दिख जाएगा, ले लेंगे वहां से। ठीक है, तो <clears throat> शुरुआत करते हैं ट्रिगोनोमेट्रिक इक्वेशन। क्या होता है ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन? आराम से धीरे धीरे पढ़ना है, कहीं कोई हड़बड़ी नहीं है, बस अपने अपने ग्रुप में एक बार शेयर कर दो और जो लोग जुड़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, उनको जोड़ लो। ठीक है, An equation involving one or more trigonometrical ratios, एक ऐसा इक्वेशन, एक ऐसा समीकरण जिसमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज अननोन एंगल के साथ इन्वॉल्व करता हुआ उसमें इन्वॉल्व होता है, तो वैसे इक्वेशन को ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन कहते हैं। अब कोई इक्वेशन है तो वेरिएबल जो है उसका वैल्यू जो इस गिवन इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है उसको सॉल्यूशन कहते हैं। तो solution of trigonometric equation, a value of the unknown angle which satisfy the given equation is called as the solution of trigonometric equation. Solution of trigonometric equation दो होता है, दो होता है, एक प्रिंसिपल सॉल्यूशन और एक आपका जनरल सॉल्यूशन। प्रिंसिपल सॉल्यूशन उसको कहते हैं जो जीरो से टू पाई के बीच में आप लेते हैं, जीरो से टू पाई के बीच में आप लेते हैं, ठीक है। और दूसरा है आपका जनरल सॉल्यूशन। जनरल सॉल्यूशन एक ऐसा मेथड है, एक ऐसा फॉर्मूला है जिससे सारे सॉल्यूशन को फॉर्मुलेट करके लिखा जा सकता है। क्योंकि सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन कहीं ना कहीं आपका पीरियोडिक है, साइन हो, कॉस हो, टेन हो, सब पीरियोडिक है। तो अगर कोई थीटा पे काम करता है तो कहीं दूसरे जगह पर भी सेम वैल्यू आएगा, तीसरे जगह पर भी सेम वैल्यू आएगा, तो there will be so many values. तो वो ऐसा फार्मूला जिससे सारे वैल्यूज को दिखाया जा सकता है, निकाल सकते हैं, उस फार्मूले को जनरल सॉल्यूशन कहते हैं। Principal solution and general solution, clear है। अब है कि आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले जिसमें सबसे बेसिक ये है, इसी के आधार पे ये आया है। ध्यान दीजिएगा, साइन थीटा बराबर जीरो तो थीटा बराबर एन पाई, मतलब साइन थीटा कहां पर जीरो होता है तो multiple of pi, integral multiple of pi. Cos theta बराबर zero, odd multiple of pi by two, odd multiple two n plus one मतलब odd multiple of pi by two. Tan theta बराबर जीरो मतलब थीटा बराबर इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पाई। ये सबसे बेसिक है और सबको प्रूफ करने के लिए इसी का इस्तेमाल किया गया है। साइन थीटा बराबर साइन अल्फा, मतलब ये अननोन है और ये मान लिया अल्फा नोन है, तो थीटा को अल्फा के रूप में लिख सकते हैं, थीटा बराबर n pi plus minus one का power n into alpha. Cos theta बराबर कॉस अल्फा, थीटा बराबर two n pi plus minus alpha. ये सारे फार्मूले आपको जीवा पर रटे हुए होने चाहिए, तभी आप इस्तेमाल कर पाएंगे आगे चल के, है ना। टैन थीटा बराबर टैन अल्फा, थीटा बराबर एन पाई प्लस अल्फा। एक है साइन स्क्वायर थीटा बराबर साइन स्क्वायर अल्फा, या कॉस स्क्वायर थीटा बराबर कॉस स्क्वायर अल्फा, या टैन स्क्वायर थीटा बराबर टैन स्क्वायर अल्फा। इन तीनों के लिए एक ही फार्मूला होगा, थीटा बराबर n pi plus minus alpha, theta बराबर n pi plus minus alpha, theta बराबर n pi plus minus alpha, ठीक है। चलिए, ये कुछ याद रखने की वाली चीज नहीं है, लेकिन समझने वाली चीज है कि साइन थीटा बराबर अगर कहीं वन लिखा हुआ है, साइन थीटा बराबर वन लिखा हुआ है, तो साइन का अगर ग्राफ को आप देखें तो जीरो से लेकर के टू पाई तक में, जीरो से टू पाई तक में एक ही जगह वन आएगा, एक ही जगह वन आएगा, और वो है पाई बाई टू पे, वो है पाई बाई टू पे। तो साइन थीटा बराबर वन, तो एक ही जगह वन आएगा पाई बाई टू पे। अब दूसरा बार आएगा टू पाई के बाद, फिर टू पाई के बाद, यानी टू पाई का मल्टीपल, तो टू एन पाई।
यही चीज यहाँ लिखा हुआ है, थीटा साइन थीटा बराबर वन तो थीटा बराबर two n pi plus pi by two, मतलब जो पाई बाई टू पे हुआ है अगली बार वो टू पाई के बाद होगा, फिर टू पाई के बाद होगा, फिर टू पाई के बाद होगा, यानी टू पाई का मल्टीपल यहां पर लिख सकते हैं। साइन थीटा बराबर माइनस वन तो वही यहां पर माइनस पाई बाई टू पर होगा और इसमें टू एन पाई जोड़ दीजिए। कॉस थीटा बराबर one even multiple of pi, cos theta बराबर minus one odd multiple of pi. Pi का इवन मल्टीपल यहां पर है, पाई का ऑड मल्टीपल यहां पर है, ठीक है। ये सारी चीजों को रिलेट करिए और रिलेट करके यहां पर याद कर लीजिए। आप कहोगे सर वो वाला जो फार्मूला है साइन थीटा बराबर वन, वन को लिख सकते हैं साइन पाई बाई टू, तो साइन थीटा बराबर साइन अल्फा वाला फार्मूला नहीं लगा सकते हैं सर। थीटा बराबर n pi plus minus one का power n pi by two, n belongs to integer नहीं लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, ये भी सही है। तो आपको ऐसा आ जाएगा जवाब और ऑप्शन में ऐसा दिखेगा जवाब, तो कैसे समझ के रखना पड़ेगा ना कि this is also a general solution, उसी का ये प्रारूप है, कहीं कोई दिक्कत? ठीक है, समझते जाइएगा बात को। ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन खास तौर पे वन और माइनस वन पे इस तरीके का आपको लिखने की आवश्यकता है क्योंकि ऑप्शंस में ऐसे ही दिखेंगे। यस, पीरियोडिक फंक्शन है, साइन भी, कॉस भी, टेन भी, एकदम टू द पॉइंट में बात करूंगा। और आप सारे बच्चों को पता है कि कल से आपका क्रैश कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं, तो क्रैश कोर्स में एकदम और बारीकी से टू द पॉइंट जिनसे सवाल आते ही आते हैं उन्हीं बिंदुओं पे, उन्हीं पॉइंट्स पे चर्चा होगी क्लास में, और उसी के आधार पे सवालों को देखेंगे और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सो नाउ गियर अप, अपने आप को तैयार रखो और तैयारी को एक नया डायमेंशन में दे करके, मतलब सपनों को साकार करना है भाई, बस यही है। तैयारी को और थोड़ा सा तेजी से आगे बढ़ाना है। चलिए, तो ये सारे फार्मूले हैं, ये सारे पॉइंट्स हैं, आपको जानने चाहिए, याद रखने चाहिए, काम खत्म। अब है few important points. Let us say कि डिनोमिनेटर है, तो सबको पता है भैया डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए। तो अगर कहीं आपका tan थीटा इस्तेमाल होता है इक्वेशन में, तो tan थीटा बराबर साइन थीटा बटा कॉस थीटा है। सिंप्लीफाई करने के वक्त क्या होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिए जाते हैं, तो आपके पास उसमें कुछ ऐसा सॉल्यूशन भी आता है जिससे डिनोमिनेटर जीरो हो सकता है। तो डिनोमिनेटर जीरो जहां हो रहा है उस सॉल्यूशन को आपको रिजेक्ट कर देना है, ठीक है। दूसरी बात, स्क्वायरिंग करने से प्लस का भी स्क्वायर प्लस में आएगा, माइनस का भी स्क्वायर प्लस में आएगा। तो स्क्वायरिंग करने से एक्स्ट्रा रूट आता है, तो स्क्वायरिंग को अवॉइड करना है। When I am saying avoid, इसका मतलब ये नहीं कि स्क्वायरिंग करना ही नहीं है, avoid squaring as much as possible, क्योंकि ये एक्सट्रेनियस रूट्स देता है, एक्स्ट्रा रूट देता है, तो वैसे केस में स्क्वायरिंग को अवॉइड करना है। क्लियर। दूसरा, cancellation of similar terms on both sides in product. अगर समथिंग इनटू समथिंग है, जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, ये सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है मेरे भाई।
बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। देखो बालक, ऐसा है कि कुछ बातों को आपको एकदम जीवा में बैठा लेना होगा कि भैया ऐसा होता है। जैसे आपने लिखा यहाँ साइन एक्स, यहाँ लिखा कॉस एक्स और यहाँ लिखा आपने साइन थ्री एक्स। अब साइन थ्री एक्स का फॉर्मूला होता है three sine x minus four sine cube x. अब कोई बच्चा कहेगा साइन यहां भी कॉमन है, साइन यहां भी कॉमन है, कैंसिल कर दे तो गलत हो जाएगा वो लड़का, वो लड़का यहां पर गलत हो जाएगा। आपको क्या करना है, थ्री साइन एक्स है, यहां पर साइन एक्स है अगर कॉमन, तो आप साइन एक्स को फोर साइन स्क्वायर एक्स, आप इस साइन एक्स को कभी भी ऐसे कैंसिल नहीं कर सकते, ये गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि it will cause the loss of roots, मतलब साइन एक्स से जो रूट्स आ सकते थे उसका लॉस हो गया। तो कैंसिलेशन भी अवॉइड करना है, खास तौर पे उस टर्म का जो प्रोडक्ट में है, जो प्रोडक्ट में है। Avoid cancellation of the terms in product, avoid cancellation of terms in product. Good morning Adarsh. चलिए ठीक है, तो इसको अवॉइड करना है, अवॉइड कैंसिलेशन। अब पहले पॉइंट्स पे बात करते हैं कि किस किस तरीके का आपको ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन देखने को मिल सकता है। तो टाइप्स ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन, या हम ये कहें कि किस तरीके का अप्रोच आप रख सकते हैं, क्या क्या आपका प्रोसेस होगा, क्या क्या होगा आपको प्रोसेस में जो ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन को सॉल्व करने में मदद करेगा। तो पहला है कि आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन इस्तेमाल कर सकते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब इक्वेशन जिसमें क्वाड्रेटिक फॉर्म आ जाएगा या रिड्यूस होकर के हो जाएगा क्वाड्रेटिक फॉर्म में। फैक्टराइजेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। फैक्टराइजेशन तो मतलब समझो कि जान ही रहेगा ना, फैक्टराइजेशन आपको करना पड़ेगा, फैक्टराइज करना पड़ेगा सॉल्व करने के लिए। दूसरा हो सकता है sum of sine cosine, sum of sum या डिफरेंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Sum of sine, sum of sine cosine या difference of sine cosine into their product, into their product, product of sine cosine. ध्यान से देखिए मैंने क्या लिखा है, दोनों तरफ एरो मारा है, मतलब अगर प्रोडक्ट में है तो उसको सम और डिफरेंस में लाइए, मतलब two sine A cos B है तो उसको sine C plus sine D में लेके आइए, और sine C plus sine D है तो उसको two sine C plus D by two into cos C minus D by two के फॉर्म में। सम और डिफरेंस है तो प्रोडक्ट में ले जाइए, प्रोडक्ट में है तो सम और डिफरेंस में ले आइए, एक से दूसरा में जाइए, अपने आप आपको रास्ता दिख जाएगा किस तरीके से आगे बढ़ना है। ठीक है, तीसरी बात, मान लिया इस तरीके का हो सकता है A sine square.
plus b sine x into cos x plus c cos square और प्लस डी बराबर जीरो। आप इसको साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर सबको आप या तो टू साइन मतलब sine two x cos two x में कन्वर्ट कर सकते हैं, और नहीं तो दोनों तरफ कॉस स्क्वायर से या साइन स्क्वायर से डिवाइड कर सकते हैं। तो टेन में या कॉट में क्वाड्रेटिक बन जाएगा, टेन में या कॉट में क्वाड्रेटिक बन जाएगा, ठीक है। फिर trigonometric equation of the form हो सकता है a sine theta plus b cos theta बराबर c. A sine theta plus b cos theta बराबर अगर सी है तो सबसे पहले तो आप यहां पर चेक करेंगे कि ये सी का वैल्यू इसके मैक्सिमम और मिनिमम के बीच में होना चाहिए। इसका मैक्सिमम और मिनिमम कितना होता है, तो minus root under a square plus b square से लेकर के root under a square plus b square. तो c का वैल्यू अगर इसी क्षेत्र में होगा तभी इस इक्वेशन का सॉल्यूशन पॉसिबल होगा, अन्यथा सॉल्यूशन ही नहीं आएगा, ठीक है। अब एक और ऐसा हो सकता है फंक्शन ऑफ या polynomial of sine x plus minus cos x और sine x into cos x, मतलब आपको फंक्शन ऑफ बराबर जीरो, एक sine x plus cos x दिखेगा और sine x into cos x दिखेगा, तो इसको मान लेंगे t, put sine x plus cos x या sine x minus cos x बराबर टी, और आगे बढ़ोगे तो फिर सॉल्व कर पाओगे। इसके अलावा आपका ग्राफिकल अप्रोच जो है सहारा दे सकता है। कौन दे सकता है सहारा? ग्राफ। ग्राफ का सहारा ले सकते हो टू सॉल्व। खास तौर पे ग्राफ का सहारा तब लेना है जब दो डिसिमिलर फंक्शन हो, number of equation, number of solutions की बात कर रहा हो, इन सारे केसेस में आपको काम कर जाएगा ग्राफ। ये सारे टाइप्स आपको देखने को मिलेंगे जब कभी भी आप मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन के बारे में सोच रहे हैं, ये सारे पॉइंट्स फटफट दिमाग में आना चाहिए। और कौन सा लगेगा, जैसे इस it's like कि आपको कोई काम करना है घर में, मान लिया बहुत सारे आपको टूल्स रखे हुए, एक कोई काम करना है, तो कौन सा टूल्स वहां लगाओगे, एक एक करके चेक करोगे। पहले से सारे टूल्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए, तो सारे टूल्स के बारे में जानकारी रखो, जैसे ही क्वेश्चन दिखेगा अच्छा ये लगाएंगे, अच्छा ये लगाएंगे, तो इस तरीके से अपने आप को तैयार रखना है, माइंड मेकअप कर लेना है। कोई परेशानी है बताओ, सारी चीजों को मैंने यहां पर रख दिया है आपके सामने। लेकिन आ, और हर किसी पे जितने भी टॉपिक्स हैं सब पे एक एक सवाल पहले कर लेंगे, दिखा देंगे किस तरीके से आता है, और उसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे, ठीक है। और लास्ट में आपको, लास्ट में आपको दिखेगा इन इक्वेशन, इन इक्वेशन, लास्ट में आपको दिखेगा इन इक्वेशन, लास्ट में आपको डिस्कस करेंगे इन इक्वेशन, ठीक है। जहां तक जेई मेन की बात करें तो आपको इतना सारा अगर जो आ गया समझ में कैसे लगाना है तो हल्के हल्के सवाल होते हैं। 2021, 2020, 19, 18, 17, 16, 15 सारे ईयर्स का सवाल मैं लेकर के आया हूं ताकि आपको क्लियर पिक्चर मिल सके क्या है एक्चुअली में ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन। क्लियर है? एक बार फटाफट कमेंट करके सब लोग बता दो और अपने अपने ग्रुप में शेयर करो भाई, अगर हम कुछ आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं तो थोड़ा सा सहायता आप भी कर सकते हैं हमारे लिए, इस चैनल को बढ़ाने के लिए। अपने दोस्तों में इसको शेयर कर दीजिए। क्लियर है सारी बातें? चलिए तो लेट्स मूव। पहला सवाल ये रहा और ये आया हुआ सवाल है। देखिए 2006 लिखा हुआ है, कुछ कुछ सवाल में लिखा हुआ दिखेगा, छोड़ दिया मैंने ताकि आपको ये कॉन्फिडेंस रहे। कभी कभी लगता है कि इतना आसान सवाल है, ये नहीं आया होगा सर, ऐसे ही बोल रहे हैं, लेकिन आपके पास लिखा हुआ है यहाँ पे। क्वाड्रेटिक है, मैंने पहला यहाँ पर क्या दिखा है, देखो अब बार बार दिखाते नहीं रहेंगे, इसी में से सारा आएगा। क्वाड्रेटिक है तो पहला ही क्वाड्रेटिक है, सारा सीक्वेंस में दिखेगा, परेशान मत होना, है ना, हर चीज आपको यहाँ मिलता जाएगा। Two sine square x, five sine x और माइनस थ्री, तो आप इसको फैक्टराइज कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं सर। कितना आ जाएगा बोलिए? हम्म, two sine square x plus six sine x minus sine x और minus three is equal to zero. यहां से आ जाएगा two sine x, two sine x common लोगे तो यहाँ से आ जाएगा साइन एक्स प्लस थ्री, यहाँ से माइनस कॉमन लोगे तो यहाँ से आ जाएगा साइन एक्स प्लस थ्री। ये उन बच्चों के लिए भी इंपॉर्टेंट है जो बच्चे इलेवेंथ से ट्वेल्थ में मूव कर रहे हैं, उनके लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। काफी अच्छे तरीके से आप रिवीजन कर सकते हैं और खासतौर पे trigonometry या ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन अगर पूरे trigonometry के देखा जाए तो आपको हर जगह इस्तेमाल होता है। तो आप रिवीजन करने वाले जो भी इलेवेंथ के बच्चे हैं उनको भी देखना चाहिए पूरे अच्छे तरीके से। अब यहां से आ गया two sine x minus one into sine x plus three is equal to zero, ठीक है। अब यहां से देखो साइन एक्स का वैल्यू या तो ये जीरो होगा या तो ये जीरो होगा। साइन एक्स का वैल्यू यहां से आ गया बेटा हाफ और यहां से आ गया माइनस थ्री। साइन एक्स का वैल्यू माइनस वन से वन होता है तो माइनस थ्री तो होने की संभावना ही नहीं है। साइन एक्स बराबर हाफ। अब आपको इसको कैसे लिखना है वो सीखिए। हाफ कहां पे होता है, तो साइन एक्स का वैल्यू हाफ होता है थर्टी डिग्री पे, यानी साइन पाई बाई सिक्स। यही बात हो गई साइन थीटा बराबर साइन अल्फा जो लिखने के लिए सिखाया था। साइन थीटा बराबर साइन अल्फा, तो थीटा बराबर n pi n pi plus minus one का power n alpha, n belongs to integer. इस तरीके से आपको लिखना है। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है जीरो से थ्री पाई में कितना सॉल्यूशन होगा, नंबर ऑफ सॉल्यूशन जीरो से थ्री पाई। जीरो से थ्री पाई की अगर बात करो मेरे भाई, जीरो से थ्री पाई की अगर बात करो तो साइन का ग्राफ ऐसा कुछ होगा।
ये हो गया थ्री पाई, ये हो गया टू पाई, ये हो गया पाई। एकदम आराम आराम से समझना छोटू, ठीक है। साइन का ग्राफ हो गया, और y बराबर हाफ कहां पे होगा, y बराबर हाफ कहां पे होगा, यहाँ पे होगा। Y बराबर हाफ कहां पे होगा, यहाँ पे होगा। कितने जगह कट कर रहा है देख लो, चार जगह। So total number of solution will be four. कोई दिक्कत? बहुत बढ़िया आदर्श, बहुत बढ़िया। A is the right answer. Total number of solution will be four. मतलब जो भी यहाँ पर भाई बंधु जुड़े हैं, इलेवेंथ से ट्वेल्थ में मूव कर रहे हैं, 2023 आपका टारगेट है, उनके लिए तो एकदम मतलब बहुत सुनहरा मौका है कि अभी रिवाइज करोगे, बाद में कितने बार आते रहेंगे आपके पास रिवीजन का प्रोसेस चलता रहेगा। तो अपने अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कर दीजिएगा। चलिए let's see the next question. इस तरीके के सवाल आपको देखने को मिलते हैं, देखा होगा आपने, 16 का पावर समथिंग, 2 का पावर समथिंग, 7, 27 का पावर समथिंग, कुछ ऐसा रहता है। ये साइन स्क्वायर है, ये कॉस स्क्वायर है, किसी एक में कन्वर्ट कर सकते हैं, किसी एक में कन्वर्ट कर सकते हैं। एक हुआ क्वाड्रेटिक इक्वेशन और दूसरा है रिड्यूसिबल टू क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ये है आपका 16 to the power sine square x, इसको लिख सकते हो 16 to the power 1 minus sine square x is equal to 10। क्या है छोटू कि आपके पास एक फार्मूला है एक्सपोनेंशियल का कि a to the power m minus n है, तो इसको लिख सकते हो a to the power m upon a to the power n, ऐसा लिख सकते हो। वही चीज यहां पर इस्तेमाल करें तो आप लिख सकते हैं 16 to the power sine square x और प्लस 16 का पावर 1 और माइनस है तो डिवाइड यहां पर यहां पर a to the power n होगा ना, ठीक है। तो ये हो जाएगा 16 to the power sine square x। अब आप गौर से देखिए कि ये जो आपका टर्म है, ये जो आपका टर्म है, ये वही यहां पर भी है। इसको कुछ t मान लिया जाए तो क्या परेशानी है, तो ये हो जाएगा t plus sixteen upon t is equal to ten. Simplify कर दो तो ये रिड्यूस होकर के क्वाड्रेटिक आया कि नहीं। तो वही मैं कह रहा था कि या तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगा, नहीं तो रिड्यूसिबल टू क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगा। या तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन डायरेक्ट दिखेगा, नहीं तो रिड्यूस होकर के घट करके आ गया ना। तो अब यहां से आ गया t का वैल्यू, t का वैल्यू आपके पास क्या आ गया 2 और 8। t मतलब 16 to the power sine square x, 2 और 2 का पावर 3, इसको भी लिख सकते हो 2 का, 16 को लिख सकते हो 2 का पावर 4, तो ये हो जाएगा 2 का power 4 sine square x. Exponential में अगर बेस सेम है तो पावर बराबर हो जाएगा, तो यहां से आ जाएगा 4 sine square x is equal to half, sorry 4 sine x is equal to 1 और यहां से हो जाएगा 3। Sine square x is equal to 1 by two का स्क्वायर या 1 बाई 4 कह दो, और 3 बाई 2 मतलब रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर। ऐसा आएगा कि नहीं आएगा बोलिए?
साइन स्क्वायर थीटा बराबर sine square alpha, sine square theta बराबर साइन स्क्वायर अल्फा, आपको दोनों से वैल्यू मिल जाएगा। इसके लिए अगर जो लिखोगे तो थीटा बराबर आएगा, थीटा बराबर आएगा, मैं पूरा ही लिख देता हूं, यहां से ये हो जाएगा कितना, sine square pi by six, यहां से हो जाएगा कितना, sine square pi by three. तो आपके पास थीटा कितना आएगा, आपके पास थीटा कितना आएगा, आपके पास थीटा आएगा x बराबर n pi plus minus pi by six और x बराबर m पाई, दोनों में दो इंटीजर इस्तेमाल कर रहे हैं, m और n इंटीजर है, m और n इंटीजर। ये जनरल सॉल्यूशन है। आपसे पूछा जा रहा है सिर्फ जीरो और टू पाई के बीच में, आपसे पूछा जा रहा है सिर्फ जीरो और टू पाई के बीच में, तो हाफ और माइनस हाफ कहां होगा, आराम से लिख ले जाओगे, और नहीं तो आप डायरेक्ट यहां पर n और m का वैल्यू रखते जाओ और जो इस रेंज में लाई करता है उसको रख, n बराबर जीरो रख दो, n बराबर वन रख दो, n बराबर टू रख दो, इस तरीके से आप निकालते जा सकते हैं। क्लियर है? एकदम एक एक छोटी छोटी बातें आपको दिखेंगी। मतलब ये सेशन आपका शून्य से शिखर टाइप का फीलिंग होगा, एकदम बेसिक से। जो बच्चा पहली बार भी देखा होगा, खाली एक दो बार क्लास किया होगा, छोड़ दिया होगा, किसी तरीके से छूट गया होगा, उन बच्चों के लिए भी बहुत बड़ा सुनहरा मौका होगा सीखने के लिए। बस लाइक करके शेयर कर देना है, each one will reach one, हर एक एक को पहुंचा दीजिए। क्लियर है? क्लियर है छोटू? कोई परेशानी है तो बताइए। <coughs> मतलब उंगलियों में हरकत करते रहनी है कि हाँ सर ये कमेंट करके बता दिया कि हाँ मजा आ रहा है, नहीं आ रहा है, क्या सीख, क्या जरूरत है, क्या सोच रहे हैं, कुछ बताते रहना है अपनी बातों को। आ, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब, टोटल आठ होगा। बिल्कुल सही जवाब, टोटल आठ होगा। <clears throat> हाफ के लिए दो, माइनस हाफ के लिए दो, रूट थ्री बाई के लिए दो, माइनस रूट थ्री बाई के लिए दो, टोटल हाफ होगा। बिल्कुल सही बात। आगे बढ़ाया जाए बात, आप चाहें तो ऐसे कर सकते हैं, यहां से अगर देखें तो साइन एक्स का वैल्यू कितना आया, plus minus half, plus minus root three by two, और एक्स आपका कहां से कहां तक है, जीरो से थ्री बाई टू, सॉरी जीरो से टू पाई। तो आप यहां पर ग्राफ बनाइए, सारा चीज सीख लो ना, क्या ही दिक्कत है, कैसे कैसे किसको इस्तेमाल किया जाए। ये हो गया आपका टू पाई, ये हो गया आपका पाई। अब आपसे अगर जो कहा जाए कि हाफ कहां पर होता है, यहाँ पे, माइनस हाफ कहां पे होगा, तो यहाँ पे। इस तरीके से ये हाफ के लिए हो गया, ये माइनस हाफ के लिए हो गया। सेम चीज आपका y बराबर रूट थ्री बाई टू के लिए हो जाएगा, y बराबर माइनस रूट थ्री बाई टू के लिए हो जाएगा। तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से आप बता सकते हैं कितने रूट्स होंगे, कितने सॉल्यूशन होंगे। ठीक है, चलिए इसको बनाने की कोशिश कीजिए।
आप पहले बनाइए फिर बताते हैं। कॉपी कलम लेकर के बैठना है पूरी शिद्दत के साथ, क्योंकि हम काफी मेहनत करके आते हैं, एक सीक्वेंस में सवालों को लेकर के आते हैं। मतलब कुछ इस तरीके से रहता है कि इतना पढ़ लिया तो आपके पास इस चैप्टर के बाद मतलब कहीं देखने की जरूरत नहीं है। अगर कुछ जरूरत है तो सिर्फ और सवालों को प्रैक्टिस करने के लिए अगर आपको इच्छा है तो। और खासतौर पे वह बच्चे जो 2023 के लिए तैयारी कर रहे हैं उनको तो प्रैक्टिस करना ही है, जो 2022 के लिए इसी क्वेश्चन को बार बार देख लीजिए, काम खत्म, इससे बाहर नहीं आएगा, ये रख लीजिए लिख करके, क्योंकि हम लोग चर्चा तो करेंगे ना, पेपर होगा तो डिस्कशन तो करेंगे यहाँ पे। Sine cube theta cos theta, cos cube theta sine theta, इसको सॉल्व करना है। और जो गूढ़ होता है, जो मतलब कुछ अच्छे सवालों का कलेक्शन होता है, जो एकदम ट्रिकी क्वेश्चन होता है, वो आगे बीच में मिलेगा। अच्छी अच्छी बातें आपको बीच में देखने को मिलेगा। देखिए यहां भी साइन है, यहां भी कॉस है, और कॉस साइन यहां भी है, तो दोनों में से कॉमन ले लीजिए और कहिए कि sine theta into cos theta into sine square theta यहां बचेगा और कॉस स्क्वायर थीटा यहां बचेगा, and this is equal to one by four. आप यहां पर इसको दो से गुना कर सकते हैं, इसको दो से गुना करेंगे two sine theta cos theta, तो हो जाएगा साइन टू थीटा। ये क्या हो जाएगा sine two theta divided by two. ये क्या आएगा cos square minus sine square cos two theta होता है, तो ये माइनस हो जाएगा, माइनस कॉमन लोगे तो माइनस कॉस टू थीटा हो जाएगा, ठीक है। इससे तो ये दो कैंसिल हो गया, अब दो को इधर भेज दोगे तो दो इधर आ जाएगा, two sine two theta into cos two theta and is equal to minus one को इधर ले आइए, माइनस वन हो जाएगा। Two sine into cos sine four theta होगा, साइन फोर थीटा होगा। सिंपल है, सिर्फ फार्मूले का इस्तेमाल किया हमने, सारा चीज आ गया। अब यहां पर आपको याद आ गया वन और माइनस वन वाला, याद आ गया वन और माइनस वन वाला। साइन का अगर जो वन वाला और माइनस वन वाला खेल है तो डायरेक्ट आप लिखेंगे, क्या लिखेंगे, फोर थीटा इज इक्वल टू, यहां पर ये एंगल हो गया, अब four theta is equal to two n pi और माइनस वन कहां होता है, माइनस पाई बाई टू। यहां से आप लिखेंगे, क्या लिखेंगे, theta is equal to four n minus one pi by eight and this will be your answer. N belongs to integer. कोई दिक्कत बेटा, कोई परेशानी? देख लो एकदम क्या किया हमने, यहां पर कॉमन लिया, कॉमन लेने के बाद फॉर्मूला नजर आया, ये भी two sine sine into cos formula नजर आ रहा है, तो आप आगे बढ़ गए। ठीक है, चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। क्लियर है? एकदम फटाफट कमेंट करके बताते चलना कि हाँ सर समझ में आ गया, आगे बढ़ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये किस तरीके का है? तो आपको मैंने बताया था फैक्ट क्वाड्रेटिक वाला, क्वाड्रेटिक हो गया। आपको मैंने बताया था फैक्टराइजेशन, फैक्टराइज कर लिए। अब आपको बताया था सम रहे तो डिफरेंस में जाइए, सम ऑफ साइन कोसाइन रहे तो डिफरेंस में जाइए, और डिफरेंस ऑफ साइन कोसाइन रहे तो समेशन में आइए। जिस तरीके का ये सवाल है, sine plus sine plus sine, यानी सम ऑफ साइन कोसाइन है तो डिफरेंस, ये सम और डिफरेंस है तो प्रोडक्ट में ले जाना होगा, प्रोडक्ट में ले चलते हैं इसको। क्वेश्चन खुद बताएगा कि आप ऐसा कीजिए, sine C plus sine D, पांच एक छह, तो आप यहां पर लिखेंगे two into sine five x plus x six x upon two और three x, five x sine A plus B by two और cos A minus B by two. अब क्या है कि साइन थ्री एक्स और साइन थ्री एक्स, यहां भी साइन थ्री एक्स, यहां भी साइन थ्री एक्स, यहां भी साइन थ्री एक्स और यहां भी sine three x, sine three x common हो जाएगा। तो फैक्टराइजेशन हमने बताया था ना, वो तो हर जगह आता ही रहेगा, क्योंकि अल्टीमेटली आप फैक्टर ही बना पाओगे। तो दिस इंटू दिस बराबर जीरो, तो either this will be equal to zero और sine three x is equal to zero और cos two x is equal to minus half, cos two x is equal to minus half. लेकिन आपको लाना है जब आप कहां से कहां तक, जीरो से पाई के बीच में, यहां पर जीरो लिखा ही नहीं, मतलब इसी जीरो को इस्तेमाल कर दिया है दोनों में, जीरो से पाई तक में, जीरो से पाई तक में। तो थ्री एक्स बराबर थ्री एक्स बराबर एन पाई, साइन थीटा बराबर जीरो, साइन थीटा बराबर जीरो तो थीटा बराबर एन पाई, तो एक्स बराबर कितना n pi by three. Cos two theta, cos theta बराबर माइनस हाफ, माइनस हाफ कहां पे होता है, cos two pi by three, तो कॉस थीटा और कॉस अल्फा थीटा बराबर। मैं सब जगह जनरल सॉल्यूशन इसलिए लिख रहा हूं ताकि आपको दिमाग में रहे। टू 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 कट जाएगा, एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, three n plus minus one pi by three.
n belongs to integer. अब आपको क्या चाहिए, नंबर ऑफ सॉल्यूशन। n बराबर यहां पर जीरो रखोगे, n बराबर जीरो रखोगे, यहां जीरो रखोगे तो जीरो आएगा, वन रखोगे तो पाई बाई थ्री आएगा, टू रखोगे तो टू पाई बाई थ्री आएगा, थ्री रखोगे तो पाई आ जाएगा, और पाई आपको चाहिए तो थ्री आ जाएगा पाई। फिर यहां पर n बर, n बराबर जीरो रखोगे तो पाई बाई थ्री ऑलरेडी इसमें दिख रहा है, n बराबर अगर जो जीरो रखोगे तो पाई बाई थ्री दिख रहा है, n बराबर वन रखोगे three plus one four pi by three नहीं चाहिए, और three minus one two pi by three इसमें दिख रहा है, यानी जो यहां पर आएगा वो वहां पर भी मिल जाएगा आपको, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपके पास चार, एक मिनट, चार सॉल्यूशन आ रहा है, यहां पर कितना दिया हुआ नंबर ऑफ सॉल्यूशंस, एक दो तीन, नन ऑफ दिस हो जाएगा फिर। हम्म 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 कहीं कोई गड़बड़ है ना। N बराबर zero, sine three x, let me check is there any mistake, calculation mistake. Sine three x is equal to zero, three x is equal to n pi, x is equal to n pi बराबर three, n is equal to zero, zero pi by three, two pi by three, three pi by three, zero से लेकर के कहाँ तक, पाई तक, जीरो से पाई तक चार हो गया। वहां पर अगर रखे गए कॉस टू थीटा बराबर two pi by three, two n plus minus दो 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 कैंसिल, आपका तीन इधर आ गया, three n plus minus one pi by three, n बराबर जीरो, पाई बाई थ्री सही है, एन बराबर वन, तीन एक चार नहीं चाहिए, तीन माइनस एक दो पाई बाई थ्री, बिल्कुल सही है, चार सॉल्यूशन नन ऑफ दिस। <clears throat> कोई दिक्कत? जनरल टर्म लिखने में अगर प्रॉब्लम हो रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं आपको समस्या किस चीज में है, इसका मतलब समस्या आपका इसमें है, आ, फार्मूला लिखने में, वो फार्मूला नहीं याद है। ये जो शुरुआत में फार्मूला बताया था ना, साइन थीटा, साइन थीटा बराबर साइन अल्फा, कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा, tan थीटा बराबर टैन अल्फा, उसमें समस्या है। ठीक है, ठीक है, चलिए नेक्स्ट। ये देखिए, ये था आपका सम ऑफ साइन कोसाइन, तो इसको प्रोडक्ट में ले गए। दूसरा मैंने क्या बोला, अगर प्रोडक्ट में रहे तो सम डिफरेंस में लाइए। ये प्रोडक्ट में है cos x, cos two x, cos three x is equal to one by four. एक एक पॉइंट जो हमने बोला है वो सारे पॉइंट्स आपको यहां नजर आ रहे हैं, हर पॉइंट्स पे आपको सवाल दिख रहा है। फटाफट आ जाएगा, आ जाएगा, आ जाएगा, परेशान नहीं होना, धीरे धीरे सारा कुछ आ जाएगा, समझ में भी आ जाएगा, लिखने भी आ जाएगा।
पहला क्वाड्रेटिक लिखा था उसको हमने देखा, फिर दूसरा फैक्टराइजेशन, फैक्टराइजेशन तो आता रहेगा, फिर सम और डिफरेंस था देख लिया, प्रोडक्ट है तो सम में ले जाना है, तो इसको प्रोडक्ट है तो सम में ले जाना है। आप ऐसे कर सकते हैं, यहां से दो उठा करके इसमें दे दीजिए, two cos x cos two x cos three x is equal to one by two. यहां से two cos x into cos three x एक जगह कर लेते हैं, two cos A cos B, two cos A cos B होता है cos A plus B plus cos A minus B, x minus three x minus two x होगा और cos minus theta cos theta होता है, मतलब कॉस माइनस को खा जाता है। आपने ये देखा ही होगा, cos minus theta cos theta होता है, तो इससे हमको सहायता यहाँ मिलेगा कि x minus टू एक्स जो माइनस टू एक्स है उसको टू एक्स ही लिखा जा सकता है, कहीं कोई समस्या नहीं। इस दो को इधर गुना कर दिया जाए, इस दो को इधर गुना कर दिया जाए, कितना हो जाएगा two cos four x, two cos four x into cos two x. ध्यान दीजिए, इसको दो को गुना किया, इसको एक्सपेंड कर दिए, इसको दो को गुना करेंगे two cos square two x और वन को इधर ले आइए, माइनस वन बराबर जीरो। पहले दो को गुना किया, एक्सपेंड किया और वन जो यहाँ बचेगा उसको इधर ले आया। आप यहां पर एक नजर जरा दौड़ाइए तो इसको two cos square theta minus one, ये एक फार्मूला ही हो गया कॉस टू थीटा का। Two cos square theta minus one ये फार्मूला हो गया आपका। तो यहां से आप लिख सकते हैं two cos four x into cos two x और plus cos four x and this is equal to zero. Cos four x को कॉमन ले लीजिए, कॉस फोर एक्स को कॉमन ले लीजिए, टू कॉस टू एक्स और plus one is equal to zero. This into this is equal to zero. तो या तो ये जीरो होगा या ये जीरो होगा, दोनों से आपको कुछ सॉल्यूशन मिलने वाला है। अब यहां के बाद कोई समस्या नहीं है। Cos four x is equal to zero, इसको सॉल्व कर लो और two cos two x plus one is equal to zero, इसको सॉल्व कर लो। Cos two x is equal to minus half, minus half को तो रख लो, cos two pi by three पे लिखना है, किस पे लिखना है, टू पाई बाई थ्री, एक सौ बीस डिग्री। तो कॉस टू कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा, तो थीटा बराबर two n pi plus minus alpha. भाई एक ही मतलब लाइन से आप सवाल बनाते जाओगे, अपने आप सारे फार्मूले याद हो जाएंगे। मैथमेटिक्स में लोग जब कहते हैं ना कि याद नहीं करना, उसका मेन वजह ये होता है, उनका कहने का मतलब ये होता है कि आपको सवाल प्रैक्टिस करो, अपने आप याद हो जाएगा। कॉस थीटा बराबर जीरो, तो थीटा बराबर odd multiple of pi by two, two n plus one pi by two, x बराबर two n plus one pi by eight. अब बताओ क्या लिखने में समस्या होता है? आपके सामने हम सारा लिख रहे हैं, कौन से आ, मतलब जनरल फॉर्म को या किस जगह पे आपको परेशानी होती है लिखने में, किस जगह पे परेशानी होती है आपको लिखने में?
कोई दिक्कत? आगे बढ़ा जाए। चलिए ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। फटाफट एक आपको क्या दिखाया था, A sine square, B cos square, C sine x into cos x plus D. तो ऊपर नीचे आप क्या कर, मतलब ऊपर नीचे दोनों तरफ आप क्या कर सकते हैं, कॉस स्क्वायर से डिवाइड कर सकते हैं या साइन स्क्वायर से डिवाइड कर सकते हैं या उसको sine two x cos two x में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये दो तीन रास्ते आपको बताए गए थे। चलिए बहुत बढ़िया। Complete solution of seven cos square x sine x into cos x minus three is equal to zero. देखो यहां पर कॉस स्क्वायर से आप, आप डिवाइड कर दो, कॉस स्क्वायर से आप डिवाइड कर दो, कॉस स्क्वायर से डिवाइड कर रहे हैं तो ये चीज आप ध्यान में रखना कि कॉस जीरो होना क्या वो सॉल्यूशन है। कॉस अगर जीरो होगा तो ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, जीरो माइनस थ्री बराबर जीरो पॉसिबल नहीं है, यानी कॉस जीरो नहीं हो सकता इसके जगह पे, मतलब इसमें कॉस जीरो सॉल्यूशन नहीं हो सकता। इफ कॉस का जीरो होना is not a solution of this equation, you can divide both sides. तो ये हो जाएगा आपका seven plus sine sine x into cos x upon cos square, cos into cos cancel हो जाएगा बेटा, ये बच जाएगा tan x और minus three sec square x is equal to zero. क्या आपने किया है, divide both side by cos square, divide both sides by cos square. हो सकता है कॉस का जीरो होना भी सॉल्यूशन हो सके, तो कॉस का जीरो होना सॉल्यूशन पहले चेक कर लो। Cos is equal to zero will never satisfy this equation, so cos is equal to zero is not a solution. अब मतलब डिवाइड करने से ये सेक स्क्वायर आ गया, सेक स्क्वायर को tan स्क्वायर में तो कन्वर्ट किया ही जा सकता है। Seven plus tan x, sec square को लिख सकते हो वन प्लस tan स्क्वायर, तो यहां लिखो वन प्लस tan स्क्वायर, तो यहां से हो जाएगा minus three into one plus tan square.
Three into tan square उधर लेके चल जाएंगे, three tan square x, four tan x इसको ले आएंगे tan x, seven minus three हो जाएगा फोर, उस तरफ लेके जाएंगे तो हो जाएगा minus four is equal to zero. थोड़ा सा हमने सिंप्लीफाई करके साइड चेंज कर दिया है ताकि इस तरीके के आपके पास नजर आ रहा है। इसको फैक्टराइज करोगे तो आपके पास कुछ और आएगा क्या? यस, यहां से सॉल्व कर सकते हो tan x minus one और three tan x plus four. Tan x is equal to one, एक सॉल्यूशन यहां से आएगा और tan x is equal to minus four by three एक सॉल्यूशन यहां से आएगा। This is equal to zero will also give you solution, this is equal to zero will also give you solution. Tan x is equal to one, अगर इसको आप लिखना चाहो तो आप क्या लिखोगे? वन कहाँ पे होता है? tan theta one कहाँ पे होता है? पाई बाई फोर पे, तो वन को लिखोगे tan pi by four, one को लिखोगे tan pi by four, ठीक है। अब tan theta बराबर tan alpha, तो थीटा बराबर हो जाएगा n pi plus pi by four. Formula याद रखो, n pi plus pi by four, n pi plus pi by four. यहां पर माइनस फोर बाई थ्री पता नहीं कहां पे होगा, तो हम इसको मान लेंगे tan अल्फा, इसको मान लेंगे tan अल्फा, तो x बराबर हो जाएगा n पाई प्लस अल्फा, और अल्फा के जगह पर क्या लिख देंगे? अल्फा के जगह पर लिख देंगे where alpha is equal to, alpha is equal to tan inverse of minus four by three, tan inverse of minus four by three, ठीक है। तो एक आ गया n pi plus pi by four, n pi plus pi by four. एक मिनट, कहीं कुछ गड़बड़ है क्या जी? ये दोनों अलग अलग आ रहा है इसमें, इसके अनुसार इसमें तो ऑप्शन ही नहीं आ रहा है, कुछ गड़बड़ कर दिया क्या ये? Let me check फिर से। सेवन अपॉन कॉस स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो ये सेवन हो गया, ये टेन हो गया और थ्री कॉस सेक स्क्वायर हो गया, ठीक है। सेक स्क्वायर को लिखेंगे वन प्लस टेन स्क्वायर, ठीक है। ये हो जाएगा माइनस थ्री और माइनस थ्री टेन स्क्वायर, उधर लेके चल जाएंगे थ्री टेन स्क्वायर, ये भी सही है। टेन को ले, अरे ये माइनस टेन होगा, देखो गलत कर दिया ना, यहाँ गलती हुई है, ये हो जाएगा आपका माइनस, ये हो जाएगा आपका माइनस। अगर ये माइनस होगा तो यहाँ पर ये प्लस आ जाएगा और ये माइनस आ जाएगा, कोई बात नहीं। तो यहां से ये आ जाएगा प्लस और ये आ जाएगा माइनस। और tan theta minus कहाँ पे होता है? tan theta minus होता है आपका थ्री सेकेंड क्वाड्रेंट में three pi by four, tan three pi by four, तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री पाई बाई फोर, ठीक है। और यहाँ पर हो जाएगा अल्फा, तो ये हो जाएगा आपका ऐसा कुछ ये लग ही रहा था कुछ गड़बड़ है क्योंकि ये वाला आ जा रहा है, डी ऑप्शन हो जाएगा। यहां पर tan को उस तरफ ले गए तो मैंने प्लस tan ही लिख दिया था, एक्चुअली प्लस tan उधर जाएगा तो माइनस tan हो जाएगा, तो इस चीज को ध्यान दीजिए। माइनस वन और फोर, यस साइन चेंज होगा, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो कहीं कोई परेशानी, हर टाइप के सवालों को दिखा दिया। अब बच गया A sine theta B cos theta, उसको भी देख लेते हैं। A sine theta B cos theta, A sine theta B cos theta. तो उसमें मैंने बताया सबसे पहले तो आपको यह देखना है कि यहां जो सी है A sine theta plus B cos theta बराबर c has a solution when mod c less than equal to a square plus b square, that is minus root under a square plus b square, root under a square plus b square के बीच में। देखिए आपके पास इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले ये दिमाग में चल जाना चाहिए और इस कॉन्सेप्ट के आधार पे भी क्वेश्चन फ्रेम होता है। A sine theta plus B cos theta, पहली बात कि दोनों साइन और कॉस है और दोनों का एंगल सेम होना चाहिए। तो वैसे केस में जो राइट साइड वाला कांस्टेंट है वो इसके बराबर कोई थीटा अगर आप रखोगे यहाँ पे तो उसका एक कायदा से मतलब कायदे से सीमा में कुछ वैल्यू आएगा, तो उस मतलब सीमाओं के बीच में ही कोई वैल्यू अगर रहता है, उस लिमिट में ही कोई वैल्यू रहता है, तभी आपका सॉल्यूशन पॉसिबल है, वरना सॉल्यूशन पॉसिबल नहीं है। जैसे इसकी बात करें root three square plus one square चार होगा, चार का रूट दो, माइनस दो और दो के बीच में वन है, तो इस इक्वेशन का सॉल्यूशन है। अब बनाया कैसे जाता है, तो बनाते हैं कि root under A square plus B square से गुना भाग करते हैं, तो root under A square plus B square आपका हो गया रूट थ्री बाई टू, यहाँ डिवाइड करो, मतलब दोनों में डिवाइड किया आपने, यहाँ पर डिवाइड किया, और यहाँ जो गुना करेंगे दो को इधर भेज देंगे तो वन बाई टू हो जाएगा। क्या समझे आप? ये भी कह सकते हैं कि गुना भाग करते हैं, या कह सकते हैं कि दोनों तरफ dividing both side by two, दोनों तरफ दो से डिवाइड किया, और वो दो कहां से आया, root under A square plus B square. A और बी क्या है, साइन और कॉस का कोएफिशिएंट, साइन और कॉस का कोएफिशिएंट, साइन और कॉस का कोएफिशिएंट। अब क्या है, यहां पर आप क्या करेंगे, इसको इसको आप लिखेंगे, इसको आप लिखेंगे, साइन है तो इसको आप कुछ लिख सकते हैं, साइन या कॉस, जो इसको लिखेंगे उसका दूसरा वाला पार्ट ये आ जाएगा। सपोज करो हमने इसको लिखा साइन पाई बाई थ्री, तो ये हो जाएगा कॉस पाई बाई थ्री। पता है cos pi by three one by two होता है। अब आप इसको फार्मूला के रूप में पढ़िए, कॉस ए कॉस बी और plus sine A sine B, cos A cos B और plus sine A sine B, cos A minus B होता है मेरे भाई, कॉस ए माइनस बी होता है, cos A minus B, one by two, one by two को कॉस में लाया क्योंकि कॉस में फार्मूला आसान होता है two n pi plus minus, और साइन वाला formula n pi plus minus one का पावर एन कचरा टाइप का होता है, ठीक है। वन बाई टू कॉस में अगर कॉस थीटा ही आ गया तो कॉस में वन बाई टू कहां पे होगा, पाई बाई थ्री पे, कॉस पाई बाई थ्री। अब देखो कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा, तो थीटा बराबर, थीटा के जगह पर ये लिखा हुआ है, थीटा के जगह पर ये लिखा हुआ है, theta minus pi by three, two n pi plus minus pi by three, two n pi plus minus pi by three, two n pi plus minus pi by three, एक बार प्लस पाई बाई थ्री एक बार माइनस पाई बाई थ्री, तो थीटा बराबर कितना होगा, माइनस पाई बाई थ्री को उधर जोड़ोगे तो two n pi plus two pi by three एक, और दूसरा टू एन पाई मतलब minus pi by three minus pi by three cut जाएगा, तो ये आपका सॉल्यूशन है, ये आपका सॉल्यूशन है। N belongs to integer, n belongs to integer, ठीक है। A sine theta plus B cos theta इस तरीके का आपके पास नजर आ सकता है। So all the different type of trigonometric equation we are covering now and we have seen until now a sin theta और b cos theta। इसी के आधार पे सवाल आपको 2021 में भी देखने को मिला है, 2020 में भी देखने को मिला है। उन सवालों को देखेंगे आगे चल के। चलिए एक क्वेश्चन आपका इसी आधार पे ये रहा, सेम क्वेश्चन, मतलब सेम कॉन्सेप्ट, साइन में भी ला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, साइन में भी ला सकते हैं, लेकिन साइन से बेहतर रहेगा कॉस में लाइए। जब साइन और कॉस दोनों में ऑप्शन रहे तो कॉस में लाइए, क्योंकि इसमें माइनस वन का पावर एन जो है आपके लिए अच्छा नहीं लगता है उस तरीके से। ठीक है।
Number of integral values of m, m के इंटीग्रल वैल्यूज के लिए कितने number of integral values of m होगा for which the equation sin x minus root three cos x, sin x minus root three cos x is equal to this has a solution. हमने क्या बताया था? हमने बताया था कि इसका वैल्यू होता है a sine theta b cos theta है, तो root under a square plus b square minus two से टू तक होगा। और इस इक्वेशन का सॉल्यूशन अगर पॉसिबल है तो जितना बाएं का होगा, बाएं का रेंज है माइनस टू से टू, तो ये जो राइट साइड में है उसका भी रेंज माइनस टू से टू होना चाहिए, यानी this will also lie in between minus two से two. Four m minus six upon four minus m, four n four m minus six upon four minus m, ऐसा कुछ, ठीक है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, यहां पर m का वैसा वैल्यू चाहिए जो इसको माइनस दो से बड़ा करे और ऐसा वैल्यू चाहिए जो दो से इसको छोटा करे, दोनों को सॉल्व करना पड़ेगा। Four m minus six upon four minus m greater than equal to minus two, इसको इधर ले आइए, four m minus six upon four minus m plus two greater than zero, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, फोर एम माइनस सिक्स प्लस चार दूना आठ माइनस टू एम और बटा four minus m greater than equal to zero. चार माइनस टू एम कितना हो जाएगा, टू एम, और आठ माइनस सिक्स कितना हो जाएगा, two, four minus m greater than equal to two m plus two, m बराबर माइनस वन और एम बराबर four, plus minus plus greater than equal to zero, मतलब फोर से बड़ा और माइनस वन से छोटा। एक सॉल्यूशन तो यहां से आ गया, दूसरा सॉल्यूशन यहां से लाइए। दूसरा solution four m minus six, four m minus six upon four minus m less than equal to two. दूसरा आप इसको सॉल्व कीजिए, तो m का वैसा वैल्यू चाहिए जिसके कारण ये दो से छोटा रह जाए। ये हो जाएगा आपका four m minus six minus चार गुने दो आठ plus two m divided by, एक तरफ ला करके आप सिंप्लीफाई कीजिए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन नहीं करते हैं बेबी कर्व में आपने पढ़ा होगा। चार एम प्लस दो एम सिक्स एम और माइनस आठ छः चौदह बटा चार minus m less than equal to, यहां से आपको मिल जाएगा क्या, six m minus fourteen, m बराबर सात बटा तीन, एम बराबर चार, सात बटा तीन और चार, यहां हो जाएगा कितना, एक मिनट कुछ गड़बड़ कर दिया, देखो यहां पर ये गड़बड़ है, यहाँ पर ये गड़बड़ है। कैसे गड़बड़ है? क्योंकि आपके पास, आपके पास यहाँ पर क्या दिख रहा है, m बराबर माइनस वन, एम बराबर फोर, माइनस वन और फोर, ठीक है। और फोर से बड़ा में पॉजिटिव गुने नेगेटिव, यहाँ नेगेटिव होगा, यहाँ पॉजिटिव होगा, यहाँ नेगेटिव होगा, मतलब इससे इसके बीच में होगा, माइनस वन और फोर के बीच में होगा। जो यहाँ राइट साइड में होगा वो पॉजिटिव लिखा था, वहाँ नेगेटिव होगा, ये ध्यान देना है, ठीक है। यहाँ पर m और m दोनों का साइन नेगेटिव, प्लस गुने माइनस माइनस है, तो यहाँ माइनस होगा और यहाँ प्लस होगा और यहाँ माइनस होगा। आपको लेस देन जीरो चाहिए तो माइनस फोर से बड़ा और सेवन बाई थ्री से छोटा। ऐसा m चाहिए जो दोनों में कॉमन हो। दोनों को कॉमन लेने का काम कहाँ पर करें, दोनों को कॉमन लेने का काम कहाँ पर करें। ये बोल रहा है चार से छोटा, ये बोल रहा है चार से बड़ा, तो चार तो एक तो होगा चार, और m बराबर चार पॉसिबल नहीं है। ये क्या है, m बराबर चार पॉसिबल नहीं है, क्यों? क्योंकि वो डिनोमिनेटर में है, तो चार तो पॉसिबल होगा नहीं, चार तो पॉसिबल होने नहीं। M बराबर चार पे डिनोमिनेटर डिफाइन ही नहीं होगा, तो चार तो पॉसिबल नहीं होगा। तो चार से बड़ा वाला भी नहीं लेंगे, चार से छोटा, चार से छोटा माइनस वन तक, ये बोला चार से छोटा, ये बोला है सात बटा तीन से छोटा, दोनों में कॉमन लेना है, इससे और इससे कॉमन लेना है। ऐसा m जिससे दोनों में कॉमन आ सके, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं, तो माइनस वन से m जो होगा आपका माइनस वन से सेवन बाई थ्री तक होगा, माइनस वन से सेवन बाई थ्री तक होगा। अब m का integral value minus one, zero, one और सात बटा तीन, टू, यही सारा इंटीग्रल वैल्यू होगा, यही सारा इंटीग्रल वैल्यू होगा, ठीक है, ठीक है। अच्छा, आप यहां पर एक काम ये भी कर सकते हैं कि मान लिया इस तरीके से आपको दो दो सॉल्व करना पड़ रहा है, एक तरीका आप ये भी लगा सकते हैं। हमने क्या बोला था कि a sine theta plus b cos theta बराबर सी हैज अ सोल्यूशन, तो mod c less than equal to root under a square plus b square, ठीक है। यहां पर आप कर सकते हैं कि इसका ये सी हो गया, ये सी हो गया, तो इसका mod four m minus six upon four minus m, mod c less than equal to कितना होना चाहिए, इसका जो वैल्यू है root under a square plus b square, तो root under a square plus b square दो आएगा। कुछ समझ में आया? नहीं समझ में आया। यहां लिखते हैं a sine theta plus b cos theta बराबर सी हैज अ सोल्यूशन, बताया है ना, यहां तो लिखा ही है a sine theta plus b cos theta बराबर c has a solution when mod c less than equal to a square plus b square root over. तो वही चीज यहां इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। ये आपका सी हो गया, mod c less than equal to root under a square plus b square, आपके पास दिख रहा है टू, ठीक है सर। अब दोनों तरफ स्क्वायर कर दो, अब दोनों तरफ आप स्क्वायर कर दो, दोनों तरफ स्क्वायर करोगे तो मॉड का स्क्वायर, ये मॉड एक्स स्क्वायर क्या होता है, एक्स स्क्वायर होता है, मॉड एक्स स्क्वायर क्या होता है, एक्स स्क्वायर होता है।
Four minus four m minus six और फोर माइनस एम का होल स्क्वायर, दो दूना कितना हो जाएगा चार। इसको इधर ले आओ, a square minus b square पे ब्रेक कर दो, four minus six four minus m और minus a square minus b square पे आराम से आपका ब्रेक हो गया। तो a square minus b square को तोड़ सकते हैं a minus b into a plus b. इसको ब्रेक कर दीजिए, ब्रेक करोगे four m minus six upon four minus m minus two into four m minus six upon four minus m plus two, and this is less than equal to zero. This will be less than equal to zero. ठीक है, यहां से चार गुने दो आठ और माइनस माइनस प्लस दो एम, आठ और दो सॉरी चार और दो सिक्स एम, उसमें कुछ गड़बड़ गड़बड़ गड़बड़, उसमें कुछ आठ अच्छे चौदह लिख दिया था क्या, यहाँ पर क्या होगा माइनस माइनस प्लस दो एम, चार और दो छः एम, चार दूना आठ अच्छे चौदह ही तो है, अब बटा फोर माइनस एम, ये कितना आया चार गुने दो आठ माइनस छः दो और two m less than equal to zero. अब आपको साइन स्कीम बनाने आता है, आराम से बेबी कर्व का इस्तेमाल करो। यहां से आ जाएगा m बराबर सेवन बाई थ्री, यहां से आ जाएगा m बराबर सेवन बाई थ्री, यहां से आ जाएगा m बराबर माइनस वन, यहां से आ जाएगा m बराबर फोर। तो माइनस वन सबसे छोटा, सेवन बाई थ्री उसके बाद और फोर फिर उसके बाद। अब यहां पर साइन क्या होगा, चार से बड़ा में साइन रखना है तो m का coefficient positive positive negative negative, तो पॉजिटिव आ जाएगा। यहाँ क्या हो जाएगा, चार दो बार है, चार बार माइनस एम, चार माइनस एम दो बार है तो साइन सेम रहेगा, यहाँ भी पॉजिटिव हो जाएगा, यहाँ नेगेटिव हो जाएगा और यहाँ पॉजिटिव हो जाएगा। फोर तो होगा नहीं, इक्वल टू है, डिनोमिनेटर वाला नहीं होगा, ये हो जाएगा आपका और ये भी हो जाएगा। अब आपको क्या चाहिए, less than zero, less than zero सिर्फ यहां पर है, यही आपको हमने जवाब में बताया था, कहां से कहां तक, माइनस वन से लेकर के सेवन बाई थ्री, यही आया था। और इसके बीच में आपको इंटीजर लिखना है, तो इसके बीच में इंटीजर क्या क्या होगा, इसके बीच में इंटीजर क्या क्या होगा, इसके बीच में इंटीजर का क्या क्या होगा, माइनस वन होगा, जीरो होगा, वन होगा और टू होगा। तो दीज आर योर सॉल्यूशंस. इस तरीके से आप दोनों को अलग अलग करके माइनस टू से बड़ा और टू से छोटा दोनों को अलग अलग सॉल्व करके कॉमन ले सकते हैं, या डायरेक्ट आप मॉड सी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस मॉडलस मॉडलस को छोटा करो फिर से माइनस दो से दो आएगा, तो उससे बेहतर है स्क्वायर कर दो, मॉड एक्स का स्क्वायर, तो a square minus b square पे आ जाएगा, a minus b into a plus b. Common लेने का झंझट ही गायब हो गया, कॉमन वगैरह लेने का झंझट ही गायब हो गया, कहीं कोई परेशानी नहीं रही। ठीक है।
चलिए अगला सवाल, ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। अब आपका शुरू हो जाएगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर, यहां से शुरुआत हो जाएगा पूरा previous year question paper. Root three cos theta minus three sine theta four. अब यहां पर देखिए दोनों चीज है, A sine theta B cos theta भी दर्शन दे रहा है और प्रोडक्ट भी दर्शन दे रहा है, sine into cos, product of sine cosine दोनों दर्शन दे रहा है, यानी दोनों कॉन्सेप्ट का सहारा लेना है। थोड़ा सा एक सहारा इसका लेते हैं पहले, इसको हम लोग यहां से चार के बाहर दो कर लेते हैं, दो को छोड़ देते हैं, two sine A cos B, दो को छोड़ देंगे, चलो लिख ही देता हूं, two into sine two theta cos three theta. ये जो है आपका two sine A cos B, two sine A cos B, इसको क्या लिख सकते हैं, two into sine A plus B, क्या लिख सकते हैं, साइन ए प्लस बी, दो प्लस तीन पांच थीटा, और plus sine A minus B, two theta minus three theta करेंगे तो माइनस थीटा आएगा और साइन माइनस को बाहर कर देगा तो माइनस साइन थीटा, ऐसा कुछ है। बहुत बढ़िया। मजेदार बात यह है कि टू साइन थीटा और यहाँ पर थ्री साइन थीटा, ये माइनस टू साइन थीटा को इस तरफ लाओगे, इस तरफ ले आओगे तो सिंप्लीफाई करके मेरे भाई ऐसा दिखेगा रूट थ्री कॉस थीटा। यकीन मानो ये जो माइनस टू साइन थीटा है इधर ले आओगे तो इसके साथ कैंसिल होकर के एडजस्ट होकर के ऐसा आ जाएगा minus sine theta, and this will be equal to two sine five theta, two sine five theta, ठीक है, टू साइन फाइव थीटा। दो से ए स्क्वायर, यहां पर A sine theta B cos theta. अब आपके पास एक काम ये हो गया, प्रोडक्ट है तो सम और डिफरेंस में ले जाइए, A sine theta B cos theta है तो root under A square plus B square से डिवाइड कीजिए, यानी दोनों रास्ता यहां पर लगाना पड़ेगा। एक का काम कर लिए, रूट अंडर थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर तो कितना आएगा, टू आएगा, दो से डिवाइड करिए, दो तो यहां नजर आ ही रहा है, दो से डिवाइड कर दीजिए।
ठीक है। अब ये जो है आपको इसको साइन कॉस, मतलब इसको सिंप्लीफाई करके या तो साइन या तो कॉस, दोनों में से किसी एक में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसको सिंप्लीफाई करके या तो साइन या तो कॉस किसी एक में कन्वर्ट कर सकते हैं। हम कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं, चूंकि इधर साइन है तो साइन में, आपको मन करे तो कॉस में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। मैं कॉस में कन्वर्ट करता हूं, मेरी मर्जी। ये कॉस में कन्वर्ट करने के लिए इसको लिखना पड़ेगा कॉस पाई बाई सिक्स, ये हो जाएगा साइन पाई बाई सिक्स। तो cos A cos B minus sine A sine B cos A plus B हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कॉस ए प्लस बी हो जाएगा। Cos A cos B minus sine A sine B cos A plus B हो जाएगा। अच्छा ये कॉस है तो इसको भी कॉस में ले आए तो थोड़ा अच्छा लगेगा, ये कॉस है तो इसको भी कॉस में ले आए तो थोड़ा अच्छा लगेगा। इसको आप लिख सकते हैं cos pi by two minus five theta. Sine को लिख सकते हैं cos pi by two minus nine, cos ninety minus theta लिख सकते हैं ना, तो लिखा cos pi by two minus. अब आपके पास साफ साफ आपको नजर आ रहा है क्या है, इसको एक को थीटा समझ लीजिए, एक को अल्फा समझ लीजिए। कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा, कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा, तो थीटा बराबर two n pi plus minus alpha, theta बराबर two n pi plus minus alpha. एक बार प्लस वाला ले लीजिए, एक बार माइनस वाला ले लीजिए, सिंप्लीफाई कर दीजिए, you will get, you will get the solution, you will get the solution. ठीक है, होगा होगा सारे सारे टॉपिक्स पे होगा सेशन, लेकिन क्या है ना, मैथमेटिक्स मतलब दो मिनट का या दस मिनट का खेल तो है नहीं। आप शुरू से अंत तक किसी भी चीज़ को एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, हर से आप जुड़े रहेंगे तभी आप जाकर के कड़ी जोड़ सकते हैं। मैथमेटिक्स एक सोच का, समर्पण का विषय है, उसमें आपको डेडिकेटेड होकर के सोचना ही होगा, समझना ही होगा कि कैसे क्या अप्लाई करें। मतलब केवल जानने से नहीं होगा, एप्लीकेशन पार्ट भी होता है। ठीक है, तो एक बार प्लस से एक बार माइनस से आप सॉल्व कर लीजिए। तो this were all the basic points, the types of trigonometric equation, जिस तरीके के अलग अलग तरीके के आपके अप्रोचेस दिख सकते हैं। फिर ग्राफ की बात है, ग्राफ आपको आगे आ जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं और <coughs> ये सवाल अब यहां से शुरू हो जाएगा। फटाफट सवालों को बनाना शुरू कर दीजिए, एकदम अपने अनुसार टेस्ट कीजिए खुद को।
खुद को टेस्ट कीजिए। 2020, 21 हर ईयर के क्वेश्चन है। अब यहाँ के बाद आप समझो, अब आपका टेस्ट साथ में प्रैक्टिस सेशन, पहला एक घंटा जो रहा आपका वो पूरा का पूरा थियोरेटिकल है कि इस इस तरीके से आपको सोचना है, ये ये अप्रोच होता है, ये ये टाइप्स ऑफ क्वेश्चन होता है। एक आपको देखता होगा problem based on boundary condition, maximum minimum, पता चला ये किससे ज्यादा जा रहा है किससे कम जा रहा है, वो एक आ, सवाल भी आ, फ्रेम होता है, वो आगे देखने को मिल जाएगा, है ना, वो आगे देखने को आपको मिल जाएगा। Total number of solution of tan x plus cot x is equal to two cosec x, बहुत बढ़िया। Total number solution of tan x, cot x और टू cosec x, सिंप्लीफाई कर दो, सिंप्लीफाई कर दो, ये हो जाएगा sin x upon cos x, ये हो जाएगा आपका cos x upon sin x, ये हो जाएगा two upon sin x। Sin square plus cos square, यहां हो जाएगा sin square plus cos square, sin x into cos x and this is equal to two upon sin x। ध्यान से देखिएगा, आपको मैंने बोला था कि मतलब प्रोडक्ट में कैंसिल नहीं करना है, इसको हम कैंसिल कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि अगर इसको कैंसिल नहीं करते, इसलिए क्योंकि sin x जीरो होता तो उससे सॉल्यूशन आता, यहां तो जीरो होगा ही नहीं डिनोमिनेटर में। अगर डिनोमिनेटर में कोई टर्म कॉमन में दिख रहा है तो काट दो, कोई दिक्कत नहीं। Sine square plus cos square one आ जाएगा, one upon cos x is equal to two, तो cos x is equal to half. जहां cos x हाफ होता है वहां पर tan और cot को कहीं अनडिफाइंड होने का संभावना नहीं है, इसलिए जो भी आएगा वो सॉल्यूशन हो जाएगा आपका। क्या बोल रहा है? Number of solution in minus two pi से टू पाई, तो उसको जनरल सॉल्यूशन लिखना चाहो तो जनरल सॉल्यूशन लिख सकते हो। हाफ कहाँ पर होता है? पाई बाई थ्री, एक्स बराबर two n pi plus minus pi by three, two n pi plus minus pi by three, n belongs to integer. आप चाहें तो यहां से बता सकते हैं, ये आपका x, ये आपका y, cos x का ग्राफ चाहिए, cos x ये ये ये, हाफ कहां पे होगा? y बराबर हाफ, ये आपका टू पाई है बेटा और ये आपका माइनस टू पाई है। एक सॉल्यूशन, दो सॉल्यूशन, तीन सॉल्यूशन, मतलब cos x और हाफ, cos x का ग्राफ बनाओ और सेम जगह पे हाफ का ग्राफ बनाओ, दोनों जहां पर इंटरसेक्ट करेगा वही आपका सॉल्यूशन है। और हाफ का सॉल्यूशन देख रहे हैं चार जगह आ रहा है, तो फोर सॉल्यूशन, फोर सॉल्यूशन, ठीक। चलिए अगला सवाल।
मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन में इतना ही है, इससे ज्यादा आपको कुछ भी सोचने का नहीं, समझने का नहीं, कहीं कुछ करने का नहीं। Find the total number of integral values of n uh, so that sin x into sin x plus cos x is equal to n has at least one solution. जब भी किसी इस तरीके की बात होती है, जैसे आपने देखा था वो साइन का पावर फोर एक्स प्लस कॉस का power four x plus lambda has a solution, तो लेमडा का वैल्यू क्या होगा, इस तरीके के आपको बात देखने को मिलेंगे। तो उसमें कुछ नहीं करना है, जो बाएं वाला का अधिकार क्षेत्र होगा वही अधिकार क्षेत्र आपका दाएं वाला का होना चाहिए। एलएचएस और आरएचएस चूंकि दोनों बराबर है तो जैसा बाएं वैसा ही दाएं, बराबर है तो जो इधर होगा वही उधर होगा। तो आप बाएं वाले को यहां पर ध्यान से देखो, बाएं वाले को यहां पर ध्यान से देखो, क्या आएगा, sine x into sine x sine square x plus sine x into cos x and this is equal to n, this is equal to n. Sine square को आप क्या लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर को आप लिख सकते हैं one minus cos two x by two, wow. अब प्लस साइन टू एक्स को लिख सकते हैं, sine x into cos x को लिख सकते हैं दो से ऊपर नीचे गुना करके sine two x upon two. तो बोला है तो total number of integral values of n, n का इंटीग्रल वैल्यूज कहां से कहां तक होगा, n का इंटीग्रल वैल्यू मतलब इसका इंटीग्रल, n बराबर ये है तो इसका इंटीग्रल वैल्यू चाहिए। थोड़ा सा और समर्पण यहां पर हमको चाहिए इस तरीके से, साइन टू एक्स मतलब बहुत आसान है भाई, डायरेक्ट है, थोड़ा सा खाली आपको ध्यान लगाना था ऐसा कुछ। अब देखो इसके बारे में किसको नहीं मालूम, ए साइन थीटा और बी कॉस थीटा दोनों का angle two x two x, A sine theta B cos theta minus root two से रूट टू तक, यहाँ पर ए और बी वन और माइनस वन है तो माइनस रूट टू से रूट टू होगा, इसका वैल्यू आ जाएगा one minus root two, one minus root two minimum में, अब बटा दो से लेकर के एन का वैल्यू वन प्लस रूट टू बटा दो तक होगा। इसका जो वैल्यू है माइनस रूट टू से रूट टू तक है, लिख देते हैं इसका जो वैल्यू है, इसका जो वैल्यू है, ठीक है। A sine theta B cos theta root under one square one square minus root two से रूट टू तक होगा, तो वन माइनस रूट टू बटा टू, वन प्लस रूट टू बटा टू, एन का वैल्यू जो बाएं वाला का रेंज होगा वही दाएं वाला का होगा, तो दाएं वाला का वैल्यू यहां से यहां तक होगा। रूट टू का वैल्यू वन पॉइंट कितना होता है समथिंग, तो one minus one point something point minus में आएगा बटा टू, मतलब nearly equal to minus two point sorry zero point.
माइनस zero point two something ऐसा कुछ से ले करके वन प्लस रूट टू, ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा आपका one plus something, one point something, one plus one two point something by two, one point something, कुछ इस तरीके से। माइनस पॉइंट समथिंग से बड़ा में एन बराबर जीरो आएगा और जीरो से बड़ा में फिर वन आएगा और वन पॉइंट समथिंग से छोटा में जीरो और वन ही तो आएगा, और कुछ कहाँ आएगा, तीन बोल रहे हैं आप, दो सोल्यूशन ही तो दिख रहा है। There are only two solutions, there are only two integral values of n. N का वैल्यू सिर्फ दो ही आ रहा है, एन का वैल्यू सिर्फ दो ही आ रहा है। एकदम आसान, मतलब साइन स्क्वायर है, इसको भी sine two x cos two x में ले जा सकते हैं, sine x into cos x इसको साइन टू एक्स में ले जा सकते हैं। तो मल्टीपल एंगल में ले जा करके और दोनों a sine theta b cos theta का इस्तेमाल कर लिए, पता चल गया कहां से कहां तक होना चाहिए। ठीक है। <coughs> देखिए इस सवाल को बनाइए, इसी सवाल के आधार पे आपको अगला सवाल पूछा हुआ है। ये सवाल देखिए आपको 2014 में आया हुआ है, सेम सवाल आपको यहाँ पर है, बस थोड़ा सा डेटा का अंतर है, दोनों क्यूबिक में ही है। किसी एक को बनाइए, आपको इसको बनाइए, उसको आप होमवर्क के रूप में रख लेंगे। देखिए यहां से कॉस को अगर हम टी मान लेते हैं, कॉस को अगर हम टी मान लेते हैं तो क्या मिल रहा है, ट्वेल्व टी क्यूब और माइनस सेवन टी और plus four t, sorry seven t square plus four t और माइनस नाइन बराबर जीरो। क्यूबिक इक्वेशन है, एक आपके पास दिमाग में रहता है कहीं ना कहीं डर कि क्यूबिक इक्वेशन है तो सॉल्व होगा कि नहीं होगा, लेकिन एक आपको हिंट भी दे दिया हुआ है ना कि अगर कोएफिशिएंट का समेशन 12 माइनस सात चार माइनस नौ जोड़ो तो सबको, कोएफिशिएंट का समेशन जब भी अगर आपके पास जीरो है तो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं कि एक सॉल्यूशन वन होगा। बारह और नौ, अरे अरे सॉरी, बारह और चार सोलह और माइनस सात और माइनस नौ सोलह, सोलह माइनस सोलह जीरो, तो टी बराबर वन इसका एक सॉल्यूशन होगा और टी बराबर वन इसका सॉल्यूशन होगा तो एक फैक्टर होगा टी माइनस वन। जब कभी भी आपके पास एक हिट एंड ट्रायल का रास्ता रहेगा तो कोएफिशिएंट का समेशन अगर जो दिख रहा है जीरो है तो डायरेक्ट आपको टी बराबर वन एक इसका रूट हो जाएगा, एक रूट तो वन ही हो जाएगा। तो अगर एक रूट वन है तो टी माइनस वन उसका फैक्टर होगा, टी माइनस वन फैक्टर हो गया तो यहां पर आ गया twelve t square, twelve t square और minus twelve t cube, twelve t square minus twelve t square और सात लाना है तो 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 माइनस फाइव टी और plus nine is equal to zero. अब कैसे करते हैं इसको, डिवाइड कर दो इससे, मतलब इससे डिवाइड कर दो इसको तो ये आ जाएगा आपका, ठीक है।
यहाँ फाइव होगा। माइनस ट्वेल्व टी स्क्वायर, इसको माइनस सात करना है तो फाइव टी स्क्वायर प्लस आठ, ठीक। ये फैक्टराइज हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है। ये फैक्टराइज हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता है? इसका डिस्क्रिमिनेंट निगेटिव है तो यहां से टी बराबर वन आएगा, इसका डिस्क्रिमिनेंट निगेटिव है तो यहां से रूट नहीं आएगा। तो टी बराबर वन, टी बराबर वन का बोले तो कॉस एक्स बराबर वन, कॉस एक्स वन बराबर कहाँ पे? Even multiple of pi, even multiple of pi. बात समझ में आई मेरे भाई? X is equal to two n pi. क्या पूछ रहा है? Number of solution of this is infinite. ये कौन सी बात हुई? अब ये कौन सी बात हुई? चलो ये आपका पूछा हुआ सवाल है किसमें? ये इंटरवल दिया, ये अच्छा काम किया, जीरो से टू पाई में बताना है। वैसा ही है टू साइन क्यूब, वहां कॉस में था ये two sine cube seven sine square seven x. अगर जो आप इसको देखेंगे, इसको आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर कितना है, साइन एक्स को टी मान लो, साइन एक्स को टी मान लो, तो ये हो जाएगा टू टी क्यूब और माइनस सेवन टी स्क्वायर और प्लस सेवन टी और माइनस टू बराबर जीरो। फिर से यहाँ पर टी बराबर वन, इसका एक रूट वन रखोगे तो टू माइनस टू जीरो और सात माइनस सात जीरो, वन रखोगे तो टू माइनस टू जीरो। अब आपके पास एक रूट आ जाएगा टी माइनस, एक फैक्टर आ जाएगा टी माइनस वन। अगर टी बराबर वन रखने से, हीट एंड ट्रायल से टी बराबर वन रखने से सम ऑफ कोफिशिएंट जो है जीरो है, सात माइनस सात जीरो, दो माइनस दो जीरो। तो सम ऑफ कोफिशिएंट अगर जीरो है तो टी बराबर वन उसका एक रूट होगा, यानी टी माइनस वन उसका एक फैक्टर होगा। अगर ये एक फैक्टर है तो आप यहां से इसको डिवाइड करोगे तो यहां से आपका टी माइनस वन, और ये भी फैक्टराइज हो जाएगा फिर से, ये भी फैक्टराइज हो जाएगा फिर से टी माइनस टू और टू टी माइनस वन। अब आपके पास कितने रूट्स आ गए, टी बराबर वन, टू और वन बाई टू। टी मतलब साइन एक्स है, टी को अगर देखा जाए तो टी जो है आपका साइन एक्स है, टी आपको देखा जाए तो टी आपका साइन एक्स है, तो साइन एक्स का वैल्यू दो तो हो नहीं सकता, साइन एक्स का वैल्यू दो तो हो नहीं सकता है कभी। साइन एक्स का वैल्यू दो पॉसिबल है क्या? नहीं पॉसिबल है। टी मतलब साइन एक्स, साइन एक्स बराबर वन, टू और half, which is not possible. यहां से साइन एक्स का वैल्यू दो जो है ये पॉसिबल नहीं है। साइन एक्स बराबर वन कहां पे होगा? जीरो से टू पाई में साइन एक्स एक ही जगह वन होगा, जीरो से टू पाई में साइन एक्स एक ही जगह वन होगा और वो है पाई बाई टू। एक चक्कर में एक ही बार वन होता है और माइनस वन, बाकी सारे वैल्यूज दो दो बार होते हैं, लेकिन वन और माइनस वन एक एक बार। वन बाई टू कहाँ होगा? दो बार, एक फर्स्ट क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट में। फर्स्ट क्वाड्रेंट में pi by six, second quadrant में five pi by six, pi minus pi by six, और आपके पास ये तीन सॉल्यूशन आ जाएंगे। So total number of solution is three.
आपसे सॉल्यूशन पूछ रहा था, नंबर ऑफ सॉल्यूशन, आपको ज्यादा कुछ करने का नहीं था, साइन एक्स का ग्राफ बनाना था, साइन एक्स का ग्राफ बनाना था। जब कहता है ना कि सवाल केवल बन गया, सवाल मत बनाओ भाई, उससे रिलेटेड जितने भी बातें हैं सारे सोच लो, तो एक सवाल से अनेक सवाल का रास्ता तैयार कर सकते हो। और नहीं तो अगर केवल ऐसे ही अंधा मुंद चलते जाओगे तो अनेक सवाल से भी एक सवाल की तैयारी नहीं हो पाएगी। ठीक है, अब बात रही वन की, तो वन तो कहीं यहाँ होगा, वन तो कहीं यहाँ होगा, और हाफ की बात करो तो हाफ दो जगह पे होगा। हाफ तो साफ साफ दिख रहा है, हाफ तो साफ साफ दिख रहा है कि दो जगह पे होगा, हाफ यहाँ होगा, हाफ यहाँ होगा और वन यहाँ होगा। There are three solutions. तो you may use different मतलब methods to solve the same question, at least आपको क्लैरिटी आ जाएगी क्वेश्चन, है ना। ठीक है, चलिए अगला सवाल है आपका ये, total number of solutions of cos x is equal to root over root over one minus sine two x. देखिए जैसे ही रूट की बात आती है, आप सारे बच्चों को ये ध्यान में जरूर रखना चाहिए। कहाँ गया ध्यान में, क्या रखना चाहिए ये root under x square is equal to mod x, root under x square is equal to mod x. Root under x square जो होगा मॉड एक्स के बराबर होगा, न कि एक्स के बराबर होगा। इस तरीके से नहीं करना है, ठीक है। रूट अंडर एक्स स्क्वायर जो होगा वो मॉड एक्स के बराबर होगा। Total number of solutions of cos x बराबर root under one minus sine two x. Trigonometric ratio identity को याद करो, one minus sine two x को लिखा था आपने sine x minus cos x का whole square, sine x minus cos x का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहां पर आप लिखोगे कॉस एक्स और sine x minus cos x का होल स्क्वायर, स्क्वायर का स्क्वायर रूट करोगे, स्क्वायर का स्क्वायर रूट करोगे तो mod of sine x minus cos x, mod of sine x minus cos x, ठीक है। <coughs> यहां पर दो बातें होंगी, यहां पर दो बातें होंगी। <coughs> एक बार जब साइन कॉस से बड़ा होगा, एक बार जब साइन कॉस से छोटा होगा।
साइन जब कॉस से बड़ा होगा तो कॉस एक्स बराबर यहां पर आ जाएगा sine x minus cos x, which means two cos x is equal to sine x. अब कॉस एक्स से आपको डिवाइड करने की इच्छा अगर हो रही है कि कॉस एक्स से डिवाइड करें, तो ये चेक कर लो कि कॉस का जीरो होना क्या इसका सोल्यूशन है। कॉस अगर जीरो होगा तो कॉस जीरो होना साइन वन होता है, तो कॉस जीरो हो गया sine one, one minus zero one, zero बराबर वन पॉसिबल नहीं है, तो आप जीरो कॉस नहीं हो सकता इसका सोल्यूशन। तो साइन एक्स बटा कॉस एक्स, साइन एक्स बटा कॉस एक्स बराबर कितना, टू, tan x बराबर टू, tan x बराबर टू, जीरो से टू पाई में कितने जगह पर हो सकता है, तो वो बात की बात है, लेकिन ये जरूर ध्यान देना साइन एक्स कॉस एक्स से क्या होना चाहिए, बड़ा। अब आपको यहां पर मजेदार बात, चलो एक और इसको सॉल्व कर लेते हैं पहले। Sine x less than cos x, तो ये हो जाएगा cos x is equal to sine x कम है कॉस एक्स ज्यादा है, तो ये आ जाएगा माइनस के साथ, minus sine x is equal plus cos x, cos x cos x खत्म हो गया, साइन एक्स बराबर जीरो। साइन एक्स बराबर जीरो कहाँ कहाँ हो सकता है, एक्स बराबर जीरो पे, पाई पे और पाई पे। साइन एक्स जीरो कहाँ कहाँ हो सकता है, जीरो से टू पाई में, जीरो पे, पाई पे और टू पाई पे। जीरो पर साइन, मतलब ये भी देखना है आपको इस केस के भीतर में है, यानी साइन कॉस से छोटा होना चाहिए, साइन क्या होना चाहिए, कॉस से छोटा होना चाहिए। तो एक्स बराबर जीरो रखोगे तो साइन जीरो जीरो आएगा, कॉस जीरो वन आएगा, तो ये सही है, ये सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पाई रखोगे साइन पाई जीरो होगा, कॉस पाई माइनस वन आएगा, गलत है। टू पाई रखोगे साइन टू पाई जीरो होगा, कॉस टू पाई वन होगा, ये सही है। तो आपके पास दो सॉल्यूशन होंगे, जीरो और टू पाई। यहां से कहना क्या चाह रहा था ये आप देखिए, जब भी कभी केस बनाते हैं ना तो ये थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात होती है। ये आप क्या आ गया, जीरो से टू पाई तक, जीरो से टू पाई तक साइन का ग्राफ। अब आपका हो गया ग्राफ कॉस का। जब आप कह रहे हैं sine greater than cos x, sine जो है कॉस से बड़ा, ये कॉस का ग्राफ है, साइन कॉस से बड़ा है, तो कहां पर साइन कॉस से बड़ा है, ये पाई बाई फोर से लेकर के पाई बाई फोर से लेकर के ये साइन का ग्राफ है, ये y बराबर साइन एक्स का ग्राफ, साइन एक्स का ग्राफ फाइव पाई बाई फोर तक, पाई बाई फोर से लेकर के फाइव पाई बाई फोर तक आपका साइन जो है कॉस से बड़ा है, साइन का ग्राफ ऊपर है, कॉस का ग्राफ नीचे है। तो पाई बाई फोर से पाई बाई फोर में, पाई बाई फोर से फाइव पाई बाई फोर में tan x का वैल्यू टू कहां पर होगा, tan x का वैल्यू टू का ग्राफ हम लोग बनाने की कोशिश करते हैं।
ये हो गया पाई बाई टू, ये हो गया थ्री पाई बाई टू, और आगे बढ़ा देते हैं, ये हो गया टू पाई, ये हो गया पाई, ये हो गया जी। आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए टेन एक्स बराबर टू, टेन एक्स बराबर टू यहाँ पे होगा, पाई बाई फोर पे यहाँ पे वन होगा, और फाइव पाई बाई फोर पे यहाँ पे वन होगा, तो वन से बड़ा टू ऊपर में होगा। ध्यान से देखना, आपको पाई बाई फोर कहाँ गया, पाई बाई फोर से फाइव पाई बाई फोर में ये जो sine x greater than cos x है, ये जो sine x greater than cos x है, इसका मतलब एक्स जो होना चाहिए पाई बाई फोर और फाइव पाई बाई फोर के बीच में। यहाँ जो आपका एक्स आया है, यहाँ जो आपको एक्स दिख रहा है, ये ये वाला एक्स दिख रहा है, ये कहीं ना कहीं पाई बाई फोर के बाद है, और ये क्या है, फाइव पाई बाई फोर के बाद है, तो ये वाला सॉल्यूशन नहीं होगा, सिर्फ एक सॉल्यूशन यहाँ से, यानी इसमें एक सॉल्यूशन होगा, इसमें दो सॉल्यूशन होगा, टोटल तीन सॉल्यूशन होगा, ऑप्शन बी। देखो पहले तो है कि आप ग्राफ बना लो, sine x sine x minus cos x, sine x और कॉस एक्स का ग्राफ बना लो। केस लिया साइन कॉस से बड़ा है, साइन कॉस से बड़ा होगा, यानी साइन है ये वाला, कॉस है ग्रीन, सॉरी कौन सा कलर, येलो वाला, तो येलो से बड़ा है, तो ये पाई बाई फोर और फाइव पाई बाई फोर के बीच में ही नजर आ रहा है जो आपको साइन बड़ा है। तो पाई बाई फोर कहीं यहाँ है, फाइव पाई बाई फोर कहीं यहाँ है, यहाँ से यहाँ के बीच में आपको देखना है, तो यहाँ से यहाँ के बीच में सिर्फ एक जगह जो होगा वो दो आएगा, सिर्फ एक जगह पाई बाई फोर के बाद, और यहाँ पर आपके पास दो जगह आएगा, जीरो पे और टू पाई पे, क्योंकि यहाँ साइन कॉस से छोटा चाहिए। ठीक, चलिए तो आप भाई लाइक वगैरह कर करके शेयर करो यार, हैं इतना मेहनत करवाओ और उसके बाद इतना डिटेल में डेप्थ में घुस करके यूट्यूब पे कहाँ मिलता है, आप ये बता दो ना। <laughs> दिखने में इजी लग रहा है, नहीं, एक पूरा क्लियर पिक्चर लेने के लिए बहुत जरूरी हो जाता है सारी चीजें खोल करके। वही तो मैं कह रहा हूं, बाकी लोग आराम से बैठे हुए हैं। ठीक, चलिए।
फटाफट बनाते जाइए। अब क्या है तो देखिए tan of this cot of this, tan theta बराबर tan अल्फा। आप इसको यहां पर क्या लिख सकते थे, इसको यहां पर लिख सकते थे tan, कॉट को लिख सकते हैं tan pi by two minus alpha. अब यहां से देखो tan थीटा बराबर tan अल्फा, तो थीटा बराबर pi by two sine theta बराबर n pi plus alpha. Tan theta बराबर tan अल्फा, इसको मान लो थीटा, इसको मान लो अल्फा, तो tan थीटा बराबर tan अल्फा, तो थीटा बराबर कितना, एन पाई प्लस अल्फा। ठीक, सारे जगह पाई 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 भाग जाई, पाई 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 भाग जाई, तो क्या आ जाएगा यहां से साइन थीटा और प्लस कॉस थीटा, इसको इधर लेके आ जाओगे तो sine theta by two cos theta by two, तो sine theta plus cos theta by two को हम इधर इधर गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा two n plus one, n belongs to integer. देखो सही है या नहीं, ठीक है ठीक है। अब देखो number of solution of this in zero से सिक्स पाई, जीरो से सिक्स पाई में पहले ये समझो कि n जो है इंटीजर है, n बदलता रहेगा, लेकिन sine theta plus cos theta का लिमिटेशन होता है, वो कहां से कहां तक हो सकता है। इसका वैल्यू आप n बराबर जीरो रखोगे तो वन आएगा, n बराबर वन रखोगे तो तीन आएगा, n बराबर माइनस वन रखोगे तो माइनस वन आएगा, n बराबर अगर जो दो रखोगे, जीरो रखने पे वन आया, वन रखने पे तीन आया, दो रखोगे तो पांच आएगा और माइनस दो रखोगे तो माइनस तीन आएगा। इस तरीके से आता चला जाएगा बहुत सारा। लेकिन साइन थीटा और cos theta, sine theta plus cos theta का वैल्यू माइनस रूट टू और रूट टू के बीच में ही होगा।
तो ध्यान से देखा जाए तो इन सारे इंटीजर में सिर्फ दो ही इंटीजर जो है आपके काम का है और बाकी कोई भी काम का नहीं है। सिर्फ वन और माइनस वन आपके काम का है, सिर्फ वन और माइनस वन आपके काम का है। अगर वन और माइनस वन आपके काम का है, sine theta plus cos theta बराबर वन और माइनस वन, यही दोनों हो सकता है और कोई नहीं हो सकता। यहां पर एक अच्छी बात है कि sine theta plus cos theta one भी है और माइनस वन भी है, तो स्क्वायर करने में यहां पर कोई दिक्कत नहीं, यहां पर एक्स्ट्रा रूट नहीं आएगा क्योंकि प्लस भी है और माइनस भी है, तो दोनों तरफ स्क्वायर कर दो तो इसका स्क्वायर बराबर वन हो जाएगा। और sine square plus cos square one होता है, one plus sine two theta is equal to one हो जाएगा, इसका मतलब sine two theta is equal to zero आ जाएगा। साइन टू थीटा बराबर जीरो, तो टू थीटा बराबर एन पाई, तो थीटा बराबर थीटा बराबर कितना, या के पाई, तो थीटा बराबर कितना, k pi by two, k pi by two, और के इंटीजर होगा, के इंटीजर होगा, के इंटीजर होगा। ये तो गड़बड़ है। के का वैल्यू कहाँ तक हो सकता है? आ, के का वैल्यू आप लिख सकते हैं छः है तो बारह तक हो सकता, बारह सॉल्यूशन हो सकता है इसका। Where did we go wrong? इसमें तो कोई सॉल्यूशन ही नहीं है। पाँच सात चार पाँच सात चार पाँच, ये क्या है? ये कुछ गड़बड़ है, ठीक है। तो काउंट कर लो अपना आराम से, यही आपका सॉल्यूशन है। काउंट कर लो आराम से, यही आपका सॉल्यूशन है। के बराबर जीरो वन टू थ्री रख करके यहां तक जाना है। सिक्स पाई का मतलब के बराबर मैक्सिमम कहाँ रख रख सकते हैं, बारह तक रख सकते हैं। के बराबर जीरो से शुरू करके बारह तक रख सकते हैं, तेरह सॉल्यूशन आ जाएगा। फिलहाल तेरह सॉल्यूशन आएगा, जीरो से लेकर के बारह तक रख सकते हैं, तेरह सॉल्यूशन आ जाएगा। छोटू आप ऐसे समझिए, ऑप्शन में नहीं है, ऑप्शन में नहीं है। आप ऐसे समझिए tan थीटा ये कॉट थीटा, कॉट को पहले हमने किया tan pi by two minus theta, clear. अब tan थीटा बराबर tan अल्फा, tan थीटा बराबर tan अल्फा, तो थीटा बराबर n pi plus alpha, pi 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 cut जाए, साइन थीटा बाई टू इधर ले आएंगे, कॉस थीटा बाई टू, दोनों का दो इधर गुना करेंगे, two n plus one, two n plus one में एन बराबर जीरो वन टू थ्री कुछ भी रख सकते हैं, जीरो रखेंगे वन आएगा और माइनस वन रखने पे माइनस वन आएगा, वन रखने पे थ्री आएगा, माइनस वन माइनस टू रखने पे माइनस थ्री आएगा, इस तरीके से बढ़ता जाएगा। और sine theta plus cos theta का एक अपना सीमा है, लिमिटेशन है, उससे ज्यादा बाहर नहीं जाएगा, मतलब माइनस रूट टू और रूट टू के बाहर नहीं जाएगा, माइनस रूट टू और रूट टू के बाहर नहीं जाएगा, मतलब आपके पास वन और minus one, only two option, और प्लस वन माइनस वन दोनों है, इसलिए स्क्वायर करने में कोई हेजिटेशन नहीं होना चाहिए। Sine theta plus cos theta का whole square one, sine square plus cos square जो कि वन होगा, वन के साथ one cancel, two sine theta cos theta cos sine two theta होगा, साइन टू थीटा जीरो मतलब टू थीटा एन पाई, मतलब के पाई एन यहाँ इस्तेमाल कर दिए थे इसलिए के लिख दिया है, और थीटा बराबर k pi by two, k belongs to integer. Put the different values of k and you will get zero to twelve. इसमें ऑप्शन ये वाला गड़बड़ है, ठीक है।
ठीक है, बोलिए। अच्छा, यहां कहीं अनडिफाइंड होने वाला खेल होगा कि नहीं? जैसे यहां पर एक बार चेक कर ले जीरो से पाई तक, लेकिन एक बार ये भी चेक कर ले कि अनडिफाइंड होने वाला खेल होगा कि नहीं, वो आपने नहीं चेक किया। टेन है तो टेन यहां पर वन, अच्छा आपको टेन वन चेक कौन करेगा? कॉट यहां पर टेन को अनडिफाइंड होने के लिए पाई बाई टू नहीं होना चाहिए, उसमें से आप तेरह वैल्यू लिखिएगा। देखिए बड़ा मजेदार चीज हो गया ना, वो तो हमने चेक ही नहीं किया। आपने यहाँ पर के बराबर क्या रखेगा, जीरो वन टू, तो थीटा बराबर क्या क्या आएगा, जीरो रखने पे जीरो आएगा, वन रखने पे पाई बाई टू आएगा, पाई आएगा। देखिए मजेदार चीज करते हैं, पाई बाई टू पाई कितना, पाई बाई टू, हम्म ये क्या है, ये zero one pi by two, two pi by two, three pi by two, four pi by two. अब आप समझिए बात को, अगर थीटा बराबर यहाँ पाई बाई टू रखते हैं तो sine pi by two one होगा, tan pi by two define होगा क्या? Tan pi by two define होगा क्या? यानी पाई बाई टू तो वैल्यू ही गायब हो गया, पाई बाई टू तो वैल्यू ही गायब हो गया, नहीं गायब हो गया। अच्छा, यहाँ पर cos pi by two zero रखेंगे तो ये क्या आ जाएगा, cos pi by two zero, तो ये जीरो हो गया। कॉट पाई बाई टू ये भी डिफाइन नहीं होगा। तो जहां पर ये पाई बाई टू का मल्टीपल ला देगा ऑड मल्टीपल, और जहां पर ये पाई का ऑड मल्टीपल ला देगा तो वहां पर तो डिफाइन ही नहीं होगा, तो उन दोनों को रिजेक्ट करोगे तब जो वैल्यू आएगा वो होगा, तब जो वैल्यू रखोगे वो होगा। बात समझ में आई? तो आपको एक बार चेक भी कर लेना है, आपको एक बार चेक भी कर लेना है। नहीं चेक करना चाहते हैं आप सीधे इसको pi by two, three pi by two, seven pi by two, ये सारे वैल्यू नहीं होने चाहिए। पाई बाई टू टेन जो है साइन बटा कॉस होता है, और साइन बटा कॉस में कॉस जो होता है जीरो नहीं होना चाहिए, तो कॉस का एंगल जो है भीतर वाला वो odd multiple of pi by two नहीं होना चाहिए, यानी पाई बाई टू यहां पर है तो साइन का वैल्यू वन या माइनस वन नहीं होना चाहिए। तो जहां पर साइन का वैल्यू वन या माइनस वन होगा वो तो ऐसे ही नहीं आएगा, तो पाई बाई टू भी नहीं होगा, थ्री पाई बाई टू भी नहीं होगा, पाई बाई टू भी नहीं होगा, थ्री पाई बाई टू भी नहीं होगा, फाइव पाई बाई टू भी नहीं होगा। इस तरीके से सारा हटता चला जाएगा।
ठीक है, समझे? तो अब इसको हटाइए। हटाने के लिए आप यहां से, यहां पर इसको हम थोड़ा सा इसको हटाते हैं, नहीं नहीं इसको यहां से नहीं हटाते हैं, इसको यहां से हटाते हैं। अरे हम्म इसको हम हटाते हैं थोड़ा सा। देखिए sine theta plus cos theta बराबर वन और sine theta plus cos theta बराबर माइनस वन। ऐसे केस में दो ही चीज होता है, या तो ये वन हो और ये जीरो हो, और ये जीरो हो ये वन हो, दोनों को जोड़ करके आप करोगे तो ऐसा ही आएगा। इसमें माइनस वन में भी वही बात, ये माइनस वन हो ये जीरो हो, ये जीरो हो ये माइनस वन हो। लेकिन अच्छी सी बात क्या है कि ये पहला वाला यहाँ पर पॉसिबल नहीं है, पहला वाला यहाँ पर पॉसिबल नहीं है। साइन थीटा अगर वन हुआ, साइन थीटा अगर वन हुआ तो ये पाई बाई टू होगा, tan pi by two define ही नहीं होगा, तो ये होगा ही नहीं। फिर वैसे ही यहाँ पर, फिर वैसे ही यहाँ पर साइन थीटा यहाँ माइनस वन होगा तो माइनस वन पे ये माइनस पाई बाई टू होगा, फिर से टेन डिफाइन नहीं होगा। जिस समय साइन थीटा वन होगा उस समय कॉस थीटा जीरो होगा, कॉस थीटा जीरो रखो तो ये जीरो होगा, कॉट जीरो भी डिफाइन नहीं होता है, कॉट जीरो हो जाएगा, कॉस जीरो बटा साइन जीरो, वो भी, तो ये आपका केस ही गायब हो जाएगा, ये वाला केस ही गायब हो जाएगा, ये वाला केस ही गायब हो जाएगा, तो बच जाएगा सिर्फ sine theta zero cos theta one. Sine theta zero कहां कहां पे होगा, तो साइन थीटा जीरो कहां कहां पे होगा, zero pi, two pi, three pi, four pi, five pi और सिक्स पाई, सिर्फ यही बचेगा। Sine theta zero cos theta one या माइनस वन। जहां पर साइन थीटा जीरो होता है वहां पर कॉस थीटा वन होता है या माइनस वन होता है, तो कॉस थीटा वन या माइनस वन दोनों ऑप्शन है ही, तो जीरो से छह तक सात सॉल्यूशन सात ही होगा। तो आपको उसमें जो दिख रहा था एक्सट्रानियस रूट था, एक्स्ट्रा रूट था, उसको हटाना बहुत जरूरी था, वो हम लोगों ने ध्यान नहीं दिया था, ये आप ध्यान दे लेंगे यहाँ पे। तो there are only two possibilities, there are only two possibilities, there are only two possibilities. चलिए, sum of all the solutions of cot theta बराबर साइन टू थीटा, ये आराम से सॉल्व कर सकते हैं फटाफट। कहां से कहां तक, जीरो और पाई के बीच में जो सम ऑफ सॉल्यूशन है, आप ध्यान दीजिएगा फिर से, कॉट कॉट को लिख सकते हैं कॉस बटा साइन, डिनोमिनेटर में साइन है तो साइन जीरो नहीं होना चाहिए, साइन जीरो नहीं होना चाहिए। तो जो भी सॉल्यूशन लास्ट में आएगा उसमें देख लेंगे कि जहां जहां साइन जीरो रहा उसको हटाओ। जैसे इसमें आपने चेक किया कि जहां जहां ये पाई बाई टू हो रहा उसको हटाओ, तो पाई बाई टू जहां जहां रहता हटा दिए।
क्या दिख रहा है छोटू? The sum of all the solutions of cot theta बराबर sin 2 theta, cot theta बराबर sin 2 theta। Cot theta को लिख सकते हैं, cot theta को लिख सकते हैं cos theta upon sin theta, cos theta upon sin theta अब बराबर sin 2 थीटा को लिख सकते हैं, sin 2 थीटा को लिख सकते हैं 2 sin theta into cos theta, या आप cot को लिख सकते हैं 1 अपॉन tan और sin को लिख सकते हैं 2 tan upon 1 plus tan square, जैसी आपकी मर्जी, जो आपकी श्रद्धा, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा भी लिख सकते हैं या आप ऐसा लिख सकते हैं cot थीटा को 1 अपॉन tan थीटा बराबर 2 tan theta divided by 1 plus tan square theta, दोनों ही रास्ते से चल सकते हैं। ये हो जाएगा 1 plus tan square theta is equal to 2 tan square theta. यहां से आ जाएगा tan square theta is equal to 1, तो 1 को लिख सकते हैं tan square pi by 4, tan square theta बराबर 1, तो 1 को लिख सकते हैं 1 square 1 square tan square pi by 4, tan square theta बराबर tan स्क्वायर अल्फा, थीटा बराबर n pi plus minus alpha, मतलब 4 n plus minus 1 pi by 4 और n बिलोंग्स टू इंटीजर। ध्यान से देखेंगे ये एक तरीका हो गया, n बराबर आपको जीरो से पाई में चाहिए तो n बराबर जीरो और वन रख करके जो भी है निकाल लेंगे। यहां से सॉल्व कर सकते हैं, तो यहां से आपको सॉल्व करोगे, कॉस को कॉमन ले लो, one upon sine theta minus two sine theta बराबर जीरो, आपको यहां से मिल जाएगा cos theta is equal to zero और यहां से मिल जाएगा two sine theta is equal to one upon sine theta, that mean sine square theta is equal to one by two, तो साइन थीटा बराबर वन बाई रूट टू और minus one by root, minus one by root two नहीं पॉसिबल है क्योंकि थीटा जीरो से पाई में दिया हुआ फर्स्ट क्वाड्रेंट में, जीरो से पाई में हो जाएगा आ, मतलब जीरो से पाई में फर्स्ट क्वाड्रेंट और सेकंड क्वाड्रेंट में तो पाई बाई फोर और थ्री पाई बाई फोर, और कॉस थीटा जीरो कहाँ पे होगा, थीटा बराबर पाई बाई टू पे। ये तीन ही वैल्यू हैं जो इसको सेटिस्फाई कर सकते हैं और उसमें से भी उसमें से भी पाई बाई टू पे पाई बाई टू पे आ, कहीं अनडिफाइंड होने की जरूरत आ, मतलब दिक्कत नहीं है ना, नहीं कहीं कोई दिक्कत नहीं, ये तीनों आपका हो जाएगा। तीनों को सम कर दो तो pi three pi by four plus pi by four, pi plus pi by two, three pi by two कुछ आ रहा है आंसर ए। यहां से आप रख सकते हैं, यहां से आप रख सकते हैं, निकाल सकते हैं।
इसमें इसमें एक आ, एक मिनट, ये cos upon sine, two sine into cos, cos cos common ले लिया, one upon sine minus two sine, ये सही है, कॉस थीटा बराबर zero, this is equal to zero, sine theta बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है। यहां पर क्या दिक्कत है, टेन कॉट को लिख सकते हैं वन अपॉन टेन, बिल्कुल सही है, साइन टू थीटा को लिख सकते हैं टू टेन थीटा बटा one plus tan square theta, ये इधर ये इधर, one plus tan square is equal to two tan square theta. हाँ, तो one plus tan square theta is equal to two tan square theta, and after solving, come on man, how can you do this to us, जय महाकाल। तो one plus tan square theta is equal to two tan square theta. अब इसको इधर लेके चले गए, tan square theta is equal to one, tan square theta is equal to one, tan square pi by four, theta is equal to n pi plus minus pi by four. इसमें पाई बाई टू कैसे आएगा, ये समस्या बड़ा अजीब है भाई। एन बराबर जीरो रखोगे तो जीरो रखने पे यहां से आ जाएगा पाई बाई फोर, ठीक है। एन बराबर वन रखोगे four pi plus pi by four, ठीक है। अब four pi plus one five आ जाएगा, वो नहीं चाहिए, लेकिन four pi minus one three pi by four सही है। ये पाई बाई टू इसमें कैसे आएगा भाई, कुछ तो इसमें लोचा है, इसमें क्या लोचा हो गया? हम्म, pi by two cot pi by two cos, ये कॉट पाई बाई टू जीरो, ये सही है, और ये भी जीरो सही है, सेटिस्फाई भी कर रहा है कहीं को। ये पाई बाई टू इसमें कैसे आएगा, ये चार है तो ये आठ कैसे, यहाँ पर ये कुछ तो गड़बड़ कर रहा है, इसमें एक और कैसे सॉल्यूशन आएगा, इसमें ऐसा क्या है और इसमें क्या गड़बड़ हो गया। कॉट थीटा हो गया वन अपॉन टेन, ठीक है, two tan one plus tan square two tan square, ये सारा सॉल्यूशन तो देना चाहिए, ये वाला सॉल्यूशन क्यों नहीं दे रहा? ये तो आ गया वही वाला solution, sine square theta sine square alpha.
हम्म, कुछ क्या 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 लॉजिक क्या है ये? कुछ तो देखो, जैसे साइन स्क्वायर थीटा बराबर वन बाई टू, तो वन बाई टू से यहाँ आ जाएगा आपका sine square pi by four, तो साइन स्क्वायर थीटा बराबर साइन स्क्वायर अल्फा, थीटा बराबर n pi plus minus pi by four, यही सोल्यूशन तो आ जाएगा यहाँ से। लेकिन ये जो एक्स्ट्रा सोल्यूशन देता है जहाँ कॉस थीटा जीरो होगा, जहाँ कॉस थीटा जीरो होगा, वो इस वजह से यहाँ पर क्यों नहीं आ रहा, यहाँ पर क्यों नहीं आ रहा, यहाँ पर इसलिए नहीं आ रहा, ये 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 साइन स्क्वायर बटा कॉस स्क्वायर जो है ना, ये साइन स्क्वायर बटा कॉस स्क्वायर, ये कॉस स्क्वायर का जीरो यहाँ पर इंक्लूड ही नहीं हो पा रहा है। इसमें वन अपॉइंट टेन लिखने के कारण वो जो कॉस थीटा बराबर जीरो है वो सॉल्यूशन ही ये नहीं दे रहा, वो सॉल्यूशन ही नहीं दे रहा है। इसलिए बेहतर है कि पूरा आप एक्सपैंड करके बना लो, क्योंकि इसमें एक सॉल्यूशन ये वाला आपको बचा रह जाएगा तो गड़बड़ हो जाएगा। इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। यहाँ से tan थीटा में tan, चूंकि कॉट को आप लिख दिया वन अपॉइंट टेन, तो वो जो जीरो होने वाला है कॉस थीटा का जीरो होने वाला है, इसमें पॉसिबिलिटी आ ही नहीं रहा है। तो ये सॉल्यूशन जो देगा वो हाफ सॉल्यूशन रहेगा, वो उसकी पॉसिबिलिटी आपको आधा कर देगा। मतलब tan थीटा यहाँ से वन अपॉइंट टेन थीटा वाला से सॉल्यूशन जो आएगा कम आएगा, कम आएगा। तो बेहतर है पूरा एक्सपैंड करके आप निकालो और ये कॉमन ले लो, ज्यादा अच्छा है। नहीं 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 नहीं, सी नहीं होगा, सी नहीं होगा, थ्री पाई बाई टू होगा। क्वेश्चन है sum of all the solution, आपको सारे सॉल्यूशंस का समेशन निकालना है। तो सॉल्यूशन जो है आपके पास है ना, पाई बाई टू है और पाई बाई फोर है और थ्री पाई बाई फोर है। ध्यान से देखो, ये सॉल्यूशंस है, ये थीटा का सॉल्यूशन, तीनों को जोड़ोगे तो ये three pi by four plus pi by four और प्लस पाई बाई टू, तो three pi by two is the right answer. बहुत अच्छा सा आपको यहाँ पर दोनों को आप, मतलब दोनों मेथड को आपने देखा तो बहुत अच्छा सा चीज निकल के आया, जो कि देखो दिमाग में भी नहीं आ रहा था। इसमें आपने सॉल्व किया तो कॉस थीटा ये जो फैक्टर करके कॉमन करके बाहर लाए वो उसमें आ ही नहीं रहा है, तो वहां से जो सॉल्यूशन आ सकता है वो सॉल्यूशन ही गायब हो जा रहा है, वो सॉल्यूशन ही गायब हो जा रहा है, यानी लॉस ऑफ रूट्स हो जा रहा है। तो that that method was not good. और ये चीजें आप कहाँ से सीखते हैं? करके ही सीखते हैं, वो चीजें आप कैलकुलेशन करके ही सीखते हैं। अब अब उसके बिना कोई कोई कह देगा कि ये मत लगाना, कोई कह देगा कि ये मत करना, तो उससे कभी सीख ही नहीं पाओगे। और अभी आपके सामने मैंने इसको भी रखा, इसको भी रखा, फिर मैं देख रहा हूं ये आ क्यों नहीं रहा, तो वहां से आपको समझ में आता है कि नहीं ये नहीं कर सकते क्योंकि वहां पर लॉस ऑफ रूट्स हो रहा है, लॉस ऑफ रूट्स हो रहा है।
ठीक है, चलो अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। माइनस पाई बाई फोर भी होगा, लेकिन आप शायद हर्षित मिश्रा आप भूल रहे हैं कि आपके पास बेटा ये दिया हुआ है जीरो से बड़ा होना चाहिए। इसको भी देखोगे ना बालक, इसको भी देखोगे ना बालक, इसको भी देखोगे ना, ठीक है। साइन का पावर फोर एक्स, अच्छा याद करो साइन का पावर फोर प्लस कॉस का पावर फोर, इसके लिए हमने आपको बता रखा है कि one minus two sine square cos square, direct इसके लिए हमने बता रखा है one minus two sine square into cos square, ये आपका फॉर्मूला होता है, ये आपका फॉर्मूला होता है। साइन का पावर फोर प्लस कॉस का power four, one minus two sine square cos square, ये आपका फॉर्मूला होता है। अब यहां पर आप लिखेंगे sine x into cos x, sine x into cos x, sine x into cos x. अब आपके पास sine x into cos x है, sine x into cos x का स्क्वायर है, आप चाहें तो इसको टी मान ले सकते हैं, आप इसको टी मान ले सकते हैं, इसको आप टी मान लीजिए, तो ये हो जाएगा one minus two t square is equal to t, one minus two t square is equal to t. एक तरफ ले आइए टू टी स्क्वायर, इधर लेके आइए प्लस टी और माइनस वन बराबर जीरो, टी बराबर आपको आ जाएगा माइनस वन और वन बाई टू, टी बराबर आ जाएगा आपको माइनस वन और one by two. Sine x into cos x is equal to minus one और वन बाई टू, दोनों तरफ दो से गुना कर दो, दोनों तरफ दो से गुना कर दो तो साइन टू एक्स बराबर हो जाएगा, साइन टू एक्स हो जाएगा माइनस टू और वन। माइनस टू की पॉसिबिलिटी तो नहीं है क्योंकि साइन का वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में ही रहता है, तो साइन टू एक्स बराबर वन हो गया, तो साइन टू एक्स वन कहाँ पर होगा, तो टू थीटा बराबर two n pi plus pi by two. X बराबर आपसे पूछ क्या रहा है, आपसे पूछ रहा है जीरो और टू पाई के बीच में। अच्छा ठीक है, अब लिख दिया तो लिख दिया, जनरल सॉल्यूशन लिख दिया तो लिख दिया, n belongs to integer, n बराबर जीरो रख दो तो पाई बाई फोर, वन रख दो, इस तरीके से आप निकाल लो फटाफट, कितने सॉल्यूशन आ जाएंगे, दो ही सॉल्यूशन आएगा, दो ही आएगा, दो ही सॉल्यूशन आएगा, है ना। N बराबर जीरो रखोगे तो पाई बाई फोर, n बराबर वन रखोगे तो five pi by four, n बराबर टू रखोगे तो नाइन पाई बाई फोर, जो कि टू पाई से ज्यादा हो जाएगा, आपको सिर्फ जीरो और टू पाई के बीच में चाहिए। चार सॉल्यूशन कैसे आ गया?
ठीक है। सी आपके पास Momentum Batc है। अ, जो भी बच्चे 2023 की तैयारी कर रहे हैं, जो भी बच्चे इस बार 11 से 12th move कर रहे हैं या अ, इस बार ड्रॉप करने की प्लान प्लानिंग है आपकी, तो वैसे केस में you can enroll yourself in Momentum Batch. To avail the maximum discount you can use this code Y three nine seven. ये आप अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं अगर उन्हें uh, मतलब ज़रूरत है कुछ uh, सीखने की, कुछ एक uh, मतलब सही गाइडेंस की, सही मार्गदर्शन की, तो वो इनरोल कर सकते हैं। ठीक है बेटा, चलो क्या हो गया गुलशन बाबू क्रैश कोर्स बताइए, क्या जानना है क्रैश कोर्स? ठीक है, चलिए। A is equal to uh, sin theta is equal to A जो है collection of theta such that sin theta is equal to tan theta। तो sin theta is equal to tan theta अगर जो आप इसको सॉल्व करोगे, tan theta को आप लिख सकते हैं sin theta divided by cos theta, sin theta divided by cos theta। Sin और sin कॉमन ले लोगे एक तरफ ला करके तो ये हो जाएगा one minus one upon cos theta and this is equal to zero. तो यहां से आ जाएगा this is equal to zero, sin theta is equal to zero and cos theta is equal to one. There are two possibilities, sin theta is equal to zero और cos theta is equal to one. ठीक है, sin theta zero and cos theta one, <clears throat> ये दोनों आपको आ सकता है। अच्छा क्या है कि sin थीटा जहां जीरो होता है वहां पर cos थीटा वन या माइनस वन होता है, तो इसी के सॉल्यूशन में ये भी आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर से जहां पर sin थीटा जीरो होता है वहां पर cos थीटा या तो वन या माइनस वन होता है।
इसका भी सॉल्यूशन और इसका भी सॉल्यूशन दोनों का अगर जो साथ करोगे तो यही अपने आप में आ जाएगा, यानी थीटा बराबर n pi will be the solution, कोई दिक्कत नहीं, इसी में ये भी आ जाएगा। एन पाई में पाई भी आएगा, टू पाई, टू पाई पे ये काम हो जाएगा, थ्री पाई फोर पाई पे ये काम हो जाएगा, यानी इसी का पूरा का पूरा आ जाएगा। दूसरा है कॉस थीटा बराबर वन, कॉस थीटा बराबर वन वो पूरा का पूरा साइन थीटा बराबर जीरो में आ जाएगा, यानी बी जो है पूरा का पूरा ए में आ जाएगा, बी जो है पूरा का पूरा ए में आ जाएगा। बी इज एक्चुअली इसके लिए जो थीटा होगा इवन मल्टीपल ऑफ पाई है, और इसके लिए जो थीटा होगा मल्टीपल ऑफ पाई है, मतलब इसमें जो होगा pi, two pi, three pi, four pi, six pi सब होगा, और उसमें जो होगा two pi, four pi, six pi, इस तरीके से इवन मल्टीपल होगा, तो इसमें सारा का सारा आ जाएगा, सारा का सारा आ जाएगा। तो B is a subset of A, B जो होगा सबसेट ऑफ ए होगा। तो बोल रहा है ए बराबर बी, नहीं ए बराबर बी दोनों बराबर नहीं, A is not subset of B, B is a subset of not subset of A, A is subset of B, सब तो गलत है, ये गलत है, A is subset of B ये भी गलत है, या A is a subset not subset of A, B is not subset of A ये भी गलत है, तो यही सही हो गया ना बी। अरे क्रैश कोर्स जो है ना छोटू, क्रैश कोर्स जो है आपका यूट्यूब पे ही चलेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, completely it will be free, there is nothing kind of paid crash course, okay. चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ये है, tan x plus sec x is equal to two cos x, tan x को लिखेंगे sine upon cos x, break कर दो, sec x को लिखेंगे वन अपॉन cos x और cos x को है तो टू cos x इसको छोड़ दो। जीरो से टू पाई में चाहिए, ये ध्यान देना है। एलसीएम ले लो, बहुत सुंदर, साइन x और प्लस वन cos x यहां पर हो जाएगा टू cos स्क्वायर x। यहाँ साइन है और यहाँ cos स्क्वायर है तो इसको आप cos को साइन में बदल सकते हैं, two minus two sine square x, two minus two sine square x, two sine square x को इधर लेके आ जाइए तो क्या हो जाएगा two sine square x, two sine square x plus sine x और माइनस वन माइनस टू ये हो जाएगा माइनस वन, वन माइनस टू ये हो जाएगा माइनस वन। अब यहाँ पे आपका साइन एक्स को सॉल्व करोगे, साइन एक्स और वन भी आएगा, साइन एक्स और माइनस वन आएगा और वन बाई टू आएगा, माइनस वन आएगा और वन बाई टू आएगा।
साइन एक्स बराबर माइनस वन, जीरो से टू पाई में एक्स का वैल्यू एक थ्री पाई बाई टू तक, थ्री पाई बाई टू पे आएगा, और हाफ कहाँ पे आएगा, दो जगह पे आएगा, पाई बाई सिक्स पे आएगा और फाइव पाई बाई सिक्स पे आएगा। मतलब लिखने की आवश्यकता नहीं थी, बस ये बोल रहा था नंबर ऑफ सॉल्यूशन, तो मैंने लिख दिया, अलग बात है। जीरो से टू पाई में, जीरो से टू पाई में एक गोल चक्कर ऐसे करके जीरो से टू पाई थ्री सिक्सटी डिग्री तक में वन और माइनस वन एक एक बार होगा और बाकी सारे वैल्यू दो दो बार होगा, यानी हाफ दो बार आएगा और माइनस वन एक बार आएगा, तो दो एक तीन बार आएगा। ये लिखने की आवश्यकता नहीं है, बस लिखते चलेंगे तो सीखते चलेंगे। <laughs> ओके गुलशन बाबू, बहुत बढ़िया। चलिए, मतलब फीस में है जुड़े और जोड़े, किसी अपने को ना छोड़े, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका ये रहा दो हज़ार सोलह, 2016, फटाफट। जीरो से two pi then the number of, मतलब अभी तक जो जितना दो घंटे में पढ़ लिया इससे ज्यादा कहीं आपको आने वाला कुछ भी नहीं है ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन में, कुछ भी नहीं आने वाला है। बस सवाल प्रैक्टिस करिए, काम खत्म। हाँ, फॉर्मूला याद रखिए बेसिक, किस किस तरीके से चल रहे हैं, क्या क्या पॉइंट्स हैं जिनको ध्यान में रखना चाहिए सवाल बनाते वक्त, उन पॉइंट्स को आप ख्याल करें। सम ऑफ सम और प्रोडक्ट, अगर सम है तो प्रोडक्ट में जाइए, प्रोडक्ट है तो सम में आइए, यही बताया गया है। तो यहाँ सम में है तो आप पेयरिंग कर लीजिए, ऑड वाला ऑड के साथ और इवन वाला इवन के साथ। Cos three plus cos x तो हो जाएगा two cos C plus D by two into cos C minus D by two, यहाँ हो जाएगा two cos C plus D by two into cos C minus D by two. Two cos x common दिख रहा है, टू कॉस एक्स कॉमन दिख रहा है, ये क्या हो जाएगा कॉस टू एक्स और प्लस कॉस थ्री एक्स, ये क्या दे देगा two cos x into two cos C plus D by two, यहां पर सॉरी ये cos x common two x होगा, two x plus three x five x by two into cos three x minus two x x by two बराबर जीरो। अगर आप यहां पर ध्यान दें तो this into this into this zero होगा, या तो ये जीरो या तो ये जीरो या तो ये जीरो, एक हो जाएगा कॉस एक्स बराबर जीरो, बहुत सुंदर। यहां से हो जाएगा कॉस एक्स बाई टू बराबर जीरो, बहुत सुंदर। और यहां से हो जाएगा cos five x by two बराबर जीरो, बहुत सुंदर।
तीनों से सॉल्यूशन आ सकता है, ठीक है। पूछ रहा है जीरो से टू पाई, एक्स कहां से कहां तक है, जीरो से टू पाई, तो कॉस एक्स जीरो होगा कहां पे, एक्स बराबर पाई बाई टू पे और थ्री पाई बाई टू पे, एक्स बराबर टू पे, पाई बाई टू पे और थ्री पाई बाई टू पे, odd multiple of pi by two, साफ साफ भैया। ये कहां पर होगा, x by two, x by two मतलब odd multiple of pi by two, तो जीरो से ऐसे लिख लो ना, two n plus one pi by two, तो टू और टू कैंसिल, एक्स बराबर ऑड मल्टीपल ऑफ पाई, यानी जीरो रखोगे तो पाई आएगा, वन रखोगे तो थ्री पाई आएगा, माइनस वन रखोगे तो माइनस पाई, यानी किसी भी हालत में इससे ज्यादा तो नहीं जाओगे आप, कहीं भी आप नहीं जाने वाले हो। और कहीं जाने वाले हो क्या, देखो तो एक्स बाई टू बराबर odd multiple of pi by two, two और टू खत्म, odd multiple of pi, n बराबर जीरो पे पाई, एन बराबर वन रखोगे तो थ्री पाई बाहर ही हो जाएगा, माइनस वन रखोगे तो माइनस पाई वो भी बाहर हो जाएगा, यानी किसी भी हालत में आपको कोई और नहीं आएगा, पाई आ जाएगा, ठीक है। अब यहां पर आ जाओ five x by two, five x by two बराबर odd multiple of pi by two, फिर से टू और टू खत्म हो गया, एक्स बराबर कितना आ जाएगा, two n plus one pi by five, n बराबर zero pi by five, n बराबर one three pi by five, two दो रखोगे दो दूना चार एक पांच, five pi by five pi आ जाएगा, एन बराबर तीन रखोगे तीन दूना छः एक सात पाई बाई फाइव, नौ पाई बाई फाइव, ग्यारह पाई बाई फाइव एंड तेरह पाई बाई फाइव। भाई टू पाई से आगे जाना ही नहीं है तो दस पाई बाई फाइव से आगे जाना ही नहीं, ये गलत है, यहां से आगे आप बढ़ ही नहीं सकते, यहां से आगे आप बढ़ ही नहीं सकते। अब आपके पास देखो ये जो पाई है और ये जो पाई है दो जगह आई है, तो काउंट करने में जाओगे तो दो यहां से, एक यहां से, तीन और तीन छह और दो आठ लिख दोगे, गलत हो जाएगा। ये जो है ना यहाँ पर एक सॉल्यूशन जो है और ये वाला सॉल्यूशन दोनों रिपीटेड है, तो रिपीटेड सॉल्यूशन में कोई एक ही लोगे ना, एक ही लोगे ना, इसलिए total number of solution will be seven not eight. लोग जनरली क्या करते हैं, जो गलती बता रहे हैं कि इसका नंबर सॉल्यूशन काउंट कर लिए, इसका काउंट कर लिए, इसका काउंट कर लिए और सबको जोड़ दिए। नहीं, आप सॉल्यूशन लिखोगे तो आपको कॉमन मिल रहा है तो कॉमन सॉल्यूशन हटाना पड़ेगा ना एक। नहीं, 2016 का था, ये 2018 का है, फटाफट 2018।
Cos A plus B into cos A minus B, आपको दिख रहा है cos A plus B into cos A minus B, eight cos x into cos A plus B cos A minus B को लिख सकते हो cos square A minus sine square B या cos square B minus sine square A। तो हम यहां लिखेंगे cos स्क्वायर बी और minus sine square A, sine square pi by six और माइनस हाफ बराबर वन। ये हो जाएगा one sine square pi by six, one by four हो जाएगा, वन बाई फोर और minus one by two minus three by four हो जाएगा। ये हो जाएगा eight cos x into cos square x और माइनस थ्री बाई फोर। इस फोर को यहां गुना कर दो, फोर कॉस स्क्वायर, और इस कॉस को गुना कर दो तो फोर कॉस क्यूब और माइनस थ्री कॉस एक्स। यहां से चार इसमें गुना होकर के दो बच जाएगा, दो को उधर लेकर चल जाओगे तो वन बाई टू हो जाएगा। लीजिए पूरा ही कैंसिल हो गया, कहीं कोई दिक्कत ही नहीं रही। <coughs> Four cos cube theta minus three cos theta, ये हो जाएगा कॉस थ्री थीटा। क्या हो जाएगा? Cos three theta, and this will be equal to half, this will be equal to half. Cos three theta is equal to half, तो आप यहां पर लिख सकते हैं cos three theta is equal to cos pi by three. Cos theta बराबर कॉस अल्फा, तो थीटा बराबर कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा, थीटा बराबर two n pi plus minus alpha. X is equal to six n plus minus one pi by nine, six n plus minus one pi by nine. अब यहां से आपको क्या करना है, जीरो और पाई के बीच में जो सॉल्यूशन है, बोलता है if sum of all the solution in zero से पाई, जीरो से पाई के बीच में जो सॉल्यूशन है उसका समेशन के पाई है, तो के का वैल्यू कितना है। आइए हम लोग पहले सॉल्यूशन निकालते हैं। X बराबर क्या क्या आएगा, n बराबर जीरो रखोगे प्लस माइनस आएगा, प्लस वाले लेना है, जीरो से बड़ा की बात हो रहा है। वन लोगे तो six minus one five pi by nine और six plus one seven pi by nine. Pi तक बात कर रहा है, यानी नीचे नौ है तो ऊपर नौ तक ही जा सकते हैं, नौ बटा नौ पाई तक पहुंचोगे, नौ से आगे नहीं बढ़ सकते। दो रखोगे तो छह गुने दो बारह एक तेरह आएगा, और दो रखोगे तो छह गुने दो बारह और माइनस एक ग्यारह आएगा। अब नहीं रख सकते, तो these are the only solution. If you will sum them up, सात पांच बारह और प्लस एक तेरह पाई बाई नाइन, तो के का वैल्यू कितना आ जाएगा, थर्टीन आ जाएगा। के का वैल्यू कितना आ जाएगा, थर्टीन आ जाएगा। क्लियर है? What will be the value of k, thirteen हो जाएगा। What will be the value of k, thirteen हो जाएगा, है ना। आपको दिख रहा है 2016 18। आगे देखते हैं, again a question from 2018 online paper. ये 2018 का ऑफलाइन पेपर था, उस समय ऑफलाइन होता था, 18 का ऑफलाइन पेपर था, ये ऑनलाइन है।
Number of solutions of sin 3x is equal to cos 2x, sin 3x is equal to cos 2x। अब यहां से आप देखो sin 3x इसको लिख सकते हो three sin x minus four sin cube x is equal to cos 2x को आप लिख सकते हो, cos 2x को क्या लिख सकते हो, one minus two sine square x, ठीक है। ऐसे करके आप आगे बढ़ सकते हैं। कोई बच्चा आकर के ऐसा भोला सा लड़का, भोला सा लड़का साइन थ्री एक्स है अब बराबर कॉस टू एक्स है, वो भोलू आके बोलेगा कि सर इसको कॉस टू एक्स तो ठीक है, इसको कॉस टू एक्स ठीक है, साइन को लिख सकते हैं कॉस पाई बाई टू और माइनस थ्री एक्स। क्यों इतना सॉल्व करने जाए सर, वो भोलू सा बच्चा इस तरीके से कर सकता है। अब कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा, अब वो भोला बाबू, वो भोला बाबू क्या करेगा कि कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा, तो थीटा बराबर two n pi, two n pi plus minus alpha. अब उसके पास एक अल्फा ये यहां से आ जाएगा, एक एक्स यहां से आ जाएगा, आपको प्लस मानोगे, प्लस मानोगे तो तीन और दो पांच एक्स, एक्स बराबर आ जाएगा दो दूना चार n plus one pi by two, ठीक है। दूसरा एक बार माइनस लोगे तो ये minus minus plus three x हो जाएगा, थ्री एक्स यहाँ आकर के एक्स हो जाएगा, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा two n minus one, four n minus one, तो one minus four n pi by two आ जाएगा। और यहाँ पर तीन दो पाँच, ये दस हो जाएगा, ये दस हो जाएगा। ये आपका सॉल्यूशन आ गया। अब आपको पूछ रहा है पाई बाई टू से पाई के बीच में कितने सॉल्यूशन होंगे, how many solutions are possible between pi by two से पाई। अब रख दो एन बराबर जीरो वन टू थ्री और देखो कि कितना आता है सॉल्यूशन। एन बराबर जीरो वन टू थ्री रख दो, पाई बाई टू से पाई, ठीक है। यहां पर x बराबर एन बराबर जीरो रखोगे तो पाई बाई टेन आएगा, नहीं नहीं पाई बाई टू से ज्यादा, तो पाई बाई टू रखने के लिए यहाँ पर फाइव पाई बाई टेन से ज्यादा होना चाहिए, फाइव पाई बाई टेन से ज्यादा, एन बराबर वन रखोगे तो उससे ज्यादा आना चाहिए, तो वन में फाइव पाई बाई टेन वो भी नहीं चाहिए, एन बराबर टू रखो, चार दूना आठ एक नौ, नाइन पाई बाई टेन।
बस एक ही सोल्यूशन होगा। पाई बाई टू से पाई, ऐसे देखो पाई बाई टू से पाई का मतलब है इसको फाइव पाई बाई टेन से टेन पाई बाई टेन इतना तक देख सकते हो। ऐसे देखो नीचे में डिनोमिनेटर सेम कर लो, ठीक है। अब दो रखोगे तो नौ आएगा, तीन रखोगे तो बाहर हो जाएगा, पॉसिबल नहीं है। अब यहां से देखो n बराबर इंटीजर रखना है तो इंटीजर में पॉजिटिव निगेटिव दोनों रख सकते हैं। आप n बराबर जीरो रखोगे तो पाई बाई टू आएगा, पाई बाई टू नहीं लेना है। n बराबर अगर वन रखोगे तो मतलब नेगेटिव में बाहर हो जाएगा, ना चाहिए। माइनस वन में रखोगे, माइनस वन में रखोगे तो minus minus plus five pi by ten, वो भी नहीं आएगा। यानी कोई भी यहां से कोई सोल्यूशन नहीं आएगा पाई बाई टू और पाई के बीच में, पाई बाई टू और पाई के बीच में सिर्फ एक ही सोल्यूशन आएगा, D will be the answer, D will be the answer. अब एक काम कर लेते हैं इधर से सॉल्व करके, एक काम कर लेते हैं इधर से सॉल्व करके, सबको एक तरफ ले आओ। फोर साइन क्यूब एक्स, इसको इधर ले आए फोर साइन क्यूब एक्स और minus two sine square x और माइनस थ्री साइन एक्स और प्लस वन बराबर जीरो। यहां पर देखो सम ऑफ कोफिशिएंट चार और एक पांच है और माइनस तीन और माइनस दो पांच है। इसका मतलब आपके पास साइन एक्स बराबर वन इसका एक रूट होगा, तो साइन एक्स माइनस वन इसका एक फैक्टर होगा, एक फैक्टर साइन एक्स माइनस वन होगा। फैक्टराइज करो, मतलब या तो डिवाइड कर दो, यहां पर आएगा four sine square x plus two sine x minus one, एक आ जाएगा साइन एक्स बराबर वन। साइन एक्स बराबर वन पॉसिबल नहीं है, पाई बाई टू से पाई के बीच में साइन एक्स बराबर वन पॉसिबल नहीं है। तो अब बच गया आपको यहां से four sine square x plus two sine x minus one बराबर जीरो। साइन एक्स के वैल्यूज आएंगे माइनस टू और प्लस माइनस कितना, रूट अंडर दो दूना चार, चार चौक सोलह, सोलह चार बीस, एक से दो दूना चार, b square minus four a c, चार चौक सोलह, सोलह चार बीस, टू रूट फाइव अब बाई एट। आपके पास दो वैल्यू आएंगे, एक minus one minus root five by four और एक minus one plus root five by four. फिर वही बात है कि भैया ऐसा है कि पाई बाई टू से पाई में फर्स्ट सेकेंड क्वाड्रेंट है, सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन निगेटिव नहीं होता, पॉजिटिव होता है। रूट फाइव माइनस वन पॉजिटिव है और फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट एक ही बार में आएगा तो एक्स का एक ही वैल्यू होगा। सेकेंड क्वाड्रेंट में कोई भी अल्फा आएगा, theta belongs to pi by two से पाई, सिर्फ एक ही एंगल आएगा। साइन का वैल्यू ऐसे, साइन का ग्राफ ऐसे होता है ना, ये पाई बाई टू है और ये पाई है। पाई बाई टू से पाई में जो भी वैल्यू वन के बीच में वो एक ही बार आएगा। तो there will वन, यहां से कोई सोल्यूशन नहीं, यहां से कोई सोल्यूशन नहीं और यहां से एक सोल्यूशन, वही एक सोल्यूशन आपका आंसर हो गया। और वो एक्चुअली में कितना सोल्यूशन था आपका, नाइन पाई बाई टेन।
ठीक है। तो अब भोला राम शास्त्री जो है इधर से नहीं देख करके इधर से बढ़ जाएंगे, बोलेंगे कि सर ये साइन है और ये कॉस है, दोनों को कॉस में कन्वर्ट कर दे, सॉल्व कर लें, उतना क्यों करने जाएं क्यूबिक वगैरह में। तो वो भोला राम शास्त्री, भोला राम शास्त्री इस तरीके से चलेंगे, भोला राम शास्त्री इस तरीके से चलेंगे, उनकी राह कुछ ऐसी होगी, उनकी चाह कुछ ऐसी होगी, उनकी बहाव कुछ ऐसी होगी। ये हैं भोला राम शास्त्री, ठीक है, ये हैं भोला राम शास्त्री। दोनों मेथड आपके सामने है, चॉइस इज योर्स। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल आपका 2019 आया हुआ सवाल, ये देखिए फिर से सम ऑफ साइन कोसाइन, जैसे 2016 था उसी तरीके का सवाल है, आराम से फटाफट उड़ा सकते हैं आप इसको। देखिए तो, लेकिन आपको सॉल्यूशन, नंबर ऑफ सॉल्यूशन निकालना है, नंबर ऑफ सॉल्यूशन निकालना है जीरो से पाई बाई टू के बीच में ही, नंबर ऑफ सॉल्यूशन निकालना है जीरो से पाई बाई टू के बीच में ही, नंबर ऑफ सॉल्यूशन निकालना है जीरो से टू पाई के, जीरो से पाई बाई टू के बीच में ही। तो हमारे भोला राम शास्त्री क्या कहेंगे कि बोलेंगे सर ये दोनों जो है ना आपस में जोड़ दीजिए इसको, two sine C plus D by two तो ये हो जाएगा two x I into sine C minus D by two तो दिस माइनस दिस हो जाएगा cos x, two sine C plus D by two और sine C minus D by two minus में आएगा तो कॉस तो माइनस को खा जाता है, और minus sine two x minus sine two x and this is equal to zero. Sine sine two no दोनों में कॉमन है, साइन टू एक्स कॉमन ले लेंगे और यहाँ हो जाएगा two cos x minus one, two cos x minus one. अब आपके पास यहाँ से या तो ये जीरो होगा या तो ये जीरो होगा और दोनों को आप सॉल्व कर दीजिए। Sine two x is equal to zero, this will give you one part of the solution and another part of the solution is cos x is equal to half. Sin 2x is equal to 0, that means 2x is equal to n pi, n pi। ये तो भोला राम शास्त्री को ही पता है कि x is equal to हो जाएगा n pi by two. अब n यहाँ पर इंटीजर है, n इंटीजर है, आपके पास सॉल्यूशन चाहिए जीरो और पाई बाई टू के बीच में, तो x बराबर n बराबर जीरो रखोगे तो x बराबर जीरो आएगा, वन रखोगे पाई बाई टू आएगा, पाई बाई टू नहीं मांगता है क्योंकि इक्वालिटी नहीं होल्ड कर रहा है तो पाई बाई टू नहीं मांगता है, उसके अलावा कुछ और भी नहीं मांगता है, तो x बराबर zero is the one solution from this side. This side cos x is equal to half, तो x is equal to क्या आएगा, डायरेक्ट कौन लिखने जाए जनरल सॉल्यूशन, क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही तो बात चल रही है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में बात चल रही है तो पाई बाई थ्री पे ही होएगा, तो एक सॉल्यूशन यहां से, एक सॉल्यूशन यहां से, दो सॉल्यूशन होएगा, डी पे टिक करेगा, चार नंबर मिलेगा। ये लो जी कर लो बात, ये लो जी कर लो बात, क्या क्या है सॉल्यूशन भाई?
अरे फर्स्ट क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है भाई। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। तो अगला सवाल ले लेते हैं आपको 2019 से फिर से ये सवाल बहुत ही सुंदर सा, sum of the elements of S. S क्या है? S is the set of theta, theta belongs to minus two pi से two pi which satisfy this equation. Set को ये कौन सा, ये जो सेट लिखा जाता है इसको कौन सा फॉर्म कहते हैं? Set builder form, set builder form, set builder form. तो इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। पाई बाई टू पे इक्वालिटी समझ गए थे, समझना नहीं है, जो दिखेगा वही लिखेगा, ये नहीं कि कुछ भी समझ जाना है, मतलब जो लिखा है वही दिखना चाहिए, है ना। तो यहां पर थीटा माइनस, मतलब आपको थीटा माइनस टू पाई से टू पाई मांगता है, ठीक है। इसको सॉल्व करके, अच्छा सॉल्व करते हैं, two cos square theta plus three sine theta is equal to zero, two cos square theta plus three sine theta is equal to zero. Cos square को साइन स्क्वायर में लिखेंगे, two minus two sine square theta और plus three sine theta is equal to zero, is equal to zero, is equal to zero, ठीक है। यहां से इसको थोड़ा सा, इसको थोड़ा सा, थोड़ा सा sine square theta, two sine square theta, मतलब हम एक बार ऐसे लिख लेते हैं, हाँ अभी सही दिख रहा है, वैसे कंफ्यूजन हो रहा था, अब सही है। तो यहां से आपको सॉल्व करोगे तो साइन थीटा का वैल्यू कितना आएगा, दो आएगा। साइन थीटा का वैल्यू कितना आएगा, दो आएगा, और माइनस वन बाई टू आएगा। देख लो तो सही है क्या, साइन थीटा का वैल्यू दो आएगा और माइनस वन बाई टू आएगा, सही है क्या, ठीक है। तो ये तो दो पॉसिबल नहीं है, साइन थीटा का वैल्यू टू तो पॉसिबल नहीं है, तो साइन थीटा बराबर minus half, sine theta minus half कहां पर, दो पाई, अरे बाबा, अरे बाबा, साइन थीटा का वैल्यू, साइन थीटा का वैल्यू दिखाता है, रुको मैं तो ये ग्राफ बार बार इसलिए बनाता रहता हूं ना ताकि आपको कुछ ज्यादा ही एकदम क्लैरिटी के साथ चीजें आपके पास रहे। ये होता है, ऐसे होता है, ये साइन का ग्राफ है। अब आप खुद देख लो, ये माइनस टू पाई हो गया और ये टू पाई हो गया। माइनस टू पाई से टू पाई तक में आ, साइन को अगर जो माइनस हाफ बोलने के बोला जाए कि कहां पर हो गए, तो यहां पर हो गए। अब एक यहां पर होगा, एक यहां पर होगा, एक यहां पर होगा, एक यहां पर होगा, ठीक है। अब उसके लिए आप चाहो तो यहां से डायरेक्ट लिख सकते हो कि ये होगा पाई के बाद, तो pi plus pi by six, seven pi by six, theta is equal to seven pi by six. आप उधर लिखोगे two pi minus pi by six, eleven pi by six. एक कौन सा क्वाड्रेंट में होगा, थर्ड क्वाड्रेंट में। एक कौन सा क्वाड्रेंट में होगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में। दोनों क्वाड्रेंट में आपका नेगेटिव होगा। फिर आप चले जाइए फोर्थ क्वाड्रेंट में, माइनस पाई बाई सिक्स भी लिख सकते हैं, माइनस पाई बाई सिक्स, क्योंकि आपको माइनस में भी मांगता है। और ये आपका थर्ड क्वाड्रेंट में माइनस में भी लिख सकते हैं, तो माइनस कितना लिख सकते हैं, minus five pi by six, minus five pi by six लिख सकते हैं, ठीक। अब सबको जोड़ दो, आपके पास क्या कर रहा है, sum of all the element, सबको जोड़ दो। ग्यारह सात अठारह माइनस पांच एक छह, अठारह माइनस छह बारह बटा छह, दो पाई आ जाएगा। किसी बच्चे को लगता है सर आप लिखे कैसे, चलो नहीं पता, आपको नहीं समझ में आया कि कैसे लिखे, तो आप ऐसे लिख सकते हो theta is equal to n pi, या ये क्या है minus half, n pi plus minus one का पावर एन गुने माइनस पाई बाई सिक्स। अरे माइनस हाफ कहाँ पे होगा, sine minus pi by six पे ही तो होगा। तो साइन थीटा बराबर साइन अल्फा, तो थीटा बराबर n pi plus minus one का पावर एन गुने minus pi by six, n बराबर जीरो वन टू थ्री रख के अब तो निकाल सकते हैं, एन बराबर वन रख लो, एन बराबर टू रख लो, एन बराबर थ्री रख लो, इस तरीके से सारे आ जाएंगे, इस तरीके से सारे आ जाएंगे आपको, है कि नहीं, क्लियर है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, ये देखिए 2020 का, सोलह हो गया, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, बीस पे आ गए। अब देखो ये कितना आसान सवाल दिया है आपको, कितना आसान सवाल दिया। वन प्लस साइन, साइन का पावर इवन करोगे तो जीरो से बड़ा होगा, तो वन में जीरो जोड़ोगे तो वन से बड़ा होगा। कॉस स्क्वायर है, कॉस स्क्वायर का वैल्यू वन से कम होता है, ये वन से कम होगा और ये टोटल वैल्यू वन से ज्यादा होगा। एक वन से ज्यादा एक वन से कम है, तो दोनों बराबर कहां पे होगा, वन पे होगा। और ये वन कब हो सकता है, जब साइन जीरो हो, ये साइन जीरो हो। अच्छा, जिस समय साइन जीरो उसी समय एंड ये वन होना चाहिए, कॉस स्क्वायर थ्री एक्स बराबर वन होना चाहिए। कॉस स्क्वायर थ्री एक्स बराबर वन यानी कॉस थ्री एक्स बराबर ऐसे कह सकते हो, थ्री एक्स बराबर एन पाई, थ्री एक्स बराबर एन पाई, थ्री एक्स बराबर एन पाई, पाई पे वन होगा माइनस टू पाई पे, पाई पे माइनस वन होगा, टू पाई पे वन होगा, थ्री पाई पे माइनस वन होगा, स्क्वायर करके आता जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक्स बराबर कितना आ गया, n pi by three, n belongs to integer. और यहां से एक्स बराबर कितना आ गया, k pi, k belongs to integer.
एंड का मतलब होता है दोनों में से कॉमन, वैसा आपको लेना है जो दोनों में कॉमन हो, लेकिन उतना भी क्या करना है, यहां पर आपको तो फिक्स किया हुआ है कि इसी में से लाना है, इसी में से लाना है, तो नंबर ऑफ सॉल्यूशन इसी में से लाना है। तो पाई का मल्टी, ये बोल रहा है पाई का मल्टीपल होना चाहिए और ये बोल रहा है एन पाई बाई थ्री होना चाहिए, ये पाई बाई थ्री बोल रहा है और दोनों में कॉमन लोगे तो पाई का ही मल्टीपल आएगा, कुछ तो और आने वाला है नहीं। <coughs> तो क्या क्या आएगा, एक्स का वैल्यू लिख लेते हैं। देयरफॉर एक्स का वैल्यू, एक्स का वैल्यू आपका जीरो हो सकता है, जीरो पे दोनों का काम हो जाएगा। पाई हो सकता है, पाई पे भी दोनों का काम हो जाएगा। टू पाई हो सकता है, टू पाई पे भी दोनों का काम हो जाएगा। माइनस पाई हो सकता है, माइनस टू पाई हो सकता है। और भी कोई हो सकता है क्या? और भी कोई हो सकता है क्या? नहीं, इसके अलावा नहीं हो सकता कोई भी। तो दो दो चार एक पांच सॉल्यूशन हो सकता है। There are five possibilities. Sine आपका जीरो होगा, साइन आपका जीरो होगा, साइन आपका जीरो होगा और cos square three x one होना चाहिए। तो x का वैल्यू एन पाई बाई थ्री होगा। यहां से x का वैल्यू निकालोगे pi by three, two pi by three, three pi by three, three pi by three pi आएगा। तो इसमें और इसमें पाई वाला मल्टीपल वाला ही सिर्फ कॉमन आ पाएगा, पाई का मल्टीपल वाला ही सिर्फ कॉमन आ पाएगा, ठीक है, पाई का मल्टीपल वाला ही सिर्फ कॉमन आ पाएगा। ये 2020 का है। अब इसमें क्या ऐसी कौन सी खास बात है भाई? अब ऐसी कौन सी खास बात है? कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। ऐसी कौन सी खास बात है कि नहीं बना सकते? सोचो 2019 का आपने देख लिया, 2020 का आपको दिख गया, ठीक है, इस तरीके का सवाल है। ये भी 2020 का है, ये पिछले ही क्लास में आपको सवाल किया था ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आइडेंटिटी में। लॉग यहाँ है, लॉग यहाँ, the number of distinct solution of this equation, 2020 का ही सवाल है, 2020 का ही सवाल है, 2020 का ही सवाल है, ठीक है। ये लॉग और लॉग को एक जगह कर देते हैं, लॉग और लॉग को एक जगह कर देते हैं। ये हो गया आपका साइन एक्स, ये हो गया आपका cos x and this is equal to two. इसको इधर लाओगे तो log a plus log b, log a plus b, log a into b हो गया, log a into b हो गया। यहां से आप लिख सकते हैं log ऑफ, ये हो जाएगा sine x into cos x, sine x into cos x. और क्यों ना आप यहां पर एक काम कर सकते हैं, यहां पर एक काम कर सकते हैं मेरे भाई, इस हाफ को इधर लेके चले जाओ तो हाफ का पावर टू आ जाएगा, हाफ का पावर टू आ जाएगा, तो हाफ का पावर टू वन बाई फोर हो गया। तो sine x is equal to sine x into cos x is equal to plus minus one by four आ जाएगा, प्लस माइनस वन बाई फोर आ जाएगा। तो यहां से दो से गुना कर दो तो sine two x is equal to sine two x is equal to कितना आ जाएगा, प्लस माइनस हाफ आ जाएगा, प्लस माइनस हाफ आ जाएगा। तो आप यहां से two x is equal to क्या लिख सकते हो, n pi plus minus pi by six. X is equal to कितना लिख सकते हो, six n plus minus one pi by twelve, six n plus minus one pi by twelve आप लिख सकते हैं आराम से, six n plus minus one pi by twelve लिख सकते हैं आराम से। Total number of distinct solution in zero से टू पाई आप यहां पर लिख लीजिए और काउंट कर लीजिए। एक्स बराबर एन बराबर जीरो रखोगे तो वन पाई बाई ट्वेल्व, माइनस वाला नहीं लेना क्योंकि जीरो से बड़ा चाहिए, और वन टू थ्री रखते जाओ, आपको टू पाई तक चाहिए, नीचे में बारह है तो ऊपर में चौबीस तक पहुंच सकते हैं, ठीक है। तो पाई बाई ट्वेल्व, वन रखोगे तो फाइव पाई बाई ट्वेल्व और सेवन पाई बाई ट्वेल्व, छह दूना बारह एक ग्यारह पाई बाई ट्वेल्व और तेरह पाई बाई ट्वेल्व, छह तीन अठारह एक उन्नीस और सत्रह पाई बाई ट्वेल्व, सत्रह पाई बाई ट्वेल्व और उन्नीस पाई बाई ट्वेल्व, और फिर छह चौक चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस नहीं ले सकते, चौबीस माइनस एक तेईस पाई बाई ट्वेल्व ये ले सकते हैं। ऊपर में अगर चौबीस हो गया तो चौबीस बटा बारह दो पाई हो जाएगा, तो चौबीस नहीं पहुंच सकते, चौबीस के पहले, चौबीस या चौबीस से पहले लेना, उसके बाहर नहीं। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ solution, there are eight solutions, eight solutions, simple है, एट सॉल्यूशंस, ठीक है। ये देखिए दो हज़ार बीस का ये किया हुआ सवाल है, कितनी दफा तो आपको इसी तरीके के सवाल दिखेंगे, कुछ अलग दिखने वाला नहीं है, कुछ अलग दिखने वाला नहीं है। जैसे कॉस थीटा, कॉस का पावर फोर थीटा, साइन का पावर फोर थीटा, तो आप यहां से लिख सकते हैं लेमडा बराबर माइनस कॉस का पावर फोर थीटा और प्लस साइन का पावर फोर थीटा। इसका अगर सॉल्यूशन होगा तो लेमडा कहां से कहां तक होगा, तो ये जहां से जहां तक होगा वहीं से वहीं तक लेमडा होगा, इसके रेंज के रेंज में ये होगा। कॉस का पावर फोर थीटा होता है one minus two sine square theta into cos square theta, ये हो जाएगा minus one plus two into sine square theta into cos square theta. Sine square theta cos square theta को हमने बोला है कि आप दो से ऊपर नीचे गुना कर दो तो ये four sine square cos square हो जाएगा, ये हो जाएगा one by two sine square two theta, one by two sine square two theta. अच्छा, साइन स्क्वायर टू थीटा इसका वैल्यू जीरो से वन तक होता है, जीरो रखोगे तो इतना माइनस जीरो माइनस वन आएगा, वन रखोगे तो और बढ़ जाओगे, तो वन रखने पे माइनस वन प्लस हाफ कितना आएगा, माइनस हाफ आएगा, तो माइनस वन से लेकर के हाफ तक आएगा, and this will be your lambda, this will be your lambda, minus one से हाफ तक, option B, this will be your lambda, this will be your lambda, ठीक है।
ठीक है, चलिए तो बाकी आप अपने से सवाल बनाते रहिएगा। ये कुछ आपके होमवर्क्स हैं, ये आपका होमवर्क है, ये आपका 2021 का सवाल है, 2021, ये भी आपका 2021 का सवाल है, ये भी शायद, ये भी आपका 2021 का ही है। ये तो कई एक बार आ चुका है सवाल। इस सवाल को देखो कितना बार आ चुका है, कभी two to the power sine x, कभी e to the power sine x, कभी e to the power cos x, इस तरीके के। सो, ये सारे आपके होमवर्क्स हैं। इस होमवर्क को आप कंप्लीट कर लीजिए और इससे ज़्यादा आपको जेईई मेन में आपको कुछ भी सवाल देखने को नहीं मिलेगा। अगर कुछ नयापन आएगा, कुछ अलग तरीके के सवाल देखने को मिलेंगे तो जेईई एडवांस में ही जेईई मेन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूरा कंप्लीट है। इससे ज़्यादा आप कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। All you need is just to practice and memorize all the formula. Revision करते रहिएगा, सारा आपके अनुसार हो जाएगा। कभी भी सवाल आएगा तो बन जाएगा, इतना विश्वास रखिए खुद पे। Thank you so much. मिलते हैं अगले वन शॉट में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you so much once again and Mahashivratri की ढेर सारे शुभकामनाएं।